सभी का एक बार वापस से स्वागत है। सभी को मेरी तरफ से जय हिंद एंड जय भारत। Let's start. मैं Anoop Upadhyay आप सभी का एक बार वापस से स्वागत करता हूं अपनी बेस्ट क्लास जो कि Hindu Marriage Act 1955 की पार्ट टू आज स्टार्ट हो रहा है। दोस्तों जैसा कि आप सभी को मैं बताना चाहूंगा, कल हम सभी ने कल हम सभी ने पहला पार्ट कवर कर लिया था और बहुत शानदार तरीके से कवर किया था। अब देखिए आगे की बात मैं आप सभी से डील करना चाहता हूं कि यहां पर जो पार्ट टू होने वाला है उसका रिलेवेंसी पार्ट वन से जरूर होगा। तो दोस्तों मैं आप सभी से निवेदन करूंगा कि जो पार्ट वन है वो जरूर आप देख के तभी पार्ट टू को देखिएगा। अब आगे की बात मैं आप सभी को शेयर कर देता हूं कि कल मैं थोड़ा सा जो पढ़ाया था उसका ओवरव्यू दे देता हूं। सभी को राधे राधे, गुड इवनिंग, नमस्कार। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए सबसे पहले मैं बात करूंगा कि कल मैंने आप सभी को पढ़ाया था एक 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 चार्ट जो कि सेक्शन पांच का था। सेक्शन पांच का चार्ट शायद गायब कर दिया गया है, कोई बात नहीं। तो प्रीवियस लेक्चर में आपने सेक्शन फाइव का एक चार्ट आपने देखा था जिसने बताई थी शर्तें क्या है एक शादी की। शर्तें मतलब conditions for a valid marriage, conditions for a valid marriage. Valid marriage का मतलब होता है वैध शर्तें। कुछ वैध शर्तों की, जो वैध शर्तें, वैध शादी है उसकी आवश्यक शर्तें क्या हैं, आवश्यक शर्तें क्या हैं। तो इसके लिए सेक्शन पांच में हमने पांच पॉइंट पढ़े थे। अब उसी के आगे हम आज डील करेंगे। अगर इन पांच शर्तों का वायलेशन हो जाए तो आपको दंड मिलेगा, वायलेशन हो जाए तो आपको दंड मिलेगा। यह दंड कहां पर दिया गया है? Punishment for violation of section five को वायलेशन की कैटेगरी में डालेंगे और इस वायलेशन का पूरा चार्ट मैं आपको शो कर रहा हूं। देखिए क्या चार्ट है। ये चार्ट मैंने आपको पिछली क्लास में पढ़ाया था उल्लंघन का। अगर किसी ने भी पांच एक का उल्लंघन किया मोनोगैमी का, तो उसे सेक्शन इलेवन में और सेक्शन सेवनटीन में उसको सजा मिलेगी, ठीक है। लेकिन अगर पांच क्लॉज जो ये टू है इसका अगर उल्लंघन किया है, मतलब आपने किसी पागल से शादी कर ली तो बाद में आपको पता चला वो तो पागल है, तो सेक्शन ट्वेल्व में उसका इफेक्ट ये पड़ेगा कि वह वॉइडेबल शून्यकरणीय हो जाएगा। तो दोस्तों इसी के ही कंटिन्यूएंस में मैं आज सभी आपको कौन कौन से सेक्शन कराऊंगा। पांच के साथ ग्यारह को, बारह को कराऊंगा, साथ ही साथ दस को भी करा दूंगा, नौ को भी कराऊंगा। हाँ जी, और सेक्शन नंबर तेरह भी इसी के साथ चलेगा। तो पूरा एक ग्रुप है जो एक साथ चलेंगे।
लेकिन इस ग्रुप को स्टार्ट करने से पहले थोड़े से बेसिक कॉन्सेप्ट आपके रह गए हैं। तो कौन-कौन से बेसिक कॉन्सेप्ट हैं दोस्तों, तो मैं आप सभी को बताता हूं वह बेसिक कॉन्सेप्ट कौन-कौन से हैं। देखिए, हमने कल सेक्शन एक और दो को कर लिया था और साथ में पांच को कर लिया था। अब इसके बाद आज हम लोग डील करेंगे। अच्छा, अपनी स्टडी पूरा Judiciary लेवल की है, चाहे जो एलएलबी कर रहा है वहां से लेकर Judiciary तक को देख सकता है, जीरो से स्टार्ट है। तो आज इसमें से रिमेनिंग एक सेक्शन तीन रह गया है, एक सेक्शन चार रह गया है। चलिए स्टार्ट करते हैं, फिर छह से लेकर तेरह तक के सेक्शंस को डील करेंगे। क्लियर? सभी लोग थम्स अप कर दे कि हाँ जी बात समझ में आ गई है, कैसे हम आगे बढ़ने वाले हैं। तो आज सभी को मैं सबसे पहले देखिए, एक तो फोटो बहुत प्यारी प्यारी लाया हूं, अपने यादों में मत खो जाना जो मैरिड लोग हैं और जो अनमैरिड हैं, इन अच्छी अच्छी फोटोओं को देखकर प्रेरित मत हो जाना कि इस अग्निकुंड में हम भी कूद जाएं। ठीक है, देखिए अब आगे की बात। सेक्शन तीन जो बात करता है साथियों, वो डेफिनेशन पोर्शन की बात करता है। अब डेफिनेशन का मतलब ये होता है, डेफिनेशन का मतलब क्या होता है ध्यान से देखिएगा। पहला तीन का जो ए है वो बताता है कस्टम एंड यूसेज। क्या बोल रहा हूं? Custom and usage. अब कस्टम एंड यूसेज क्या होते हैं, जिसको हिंदी में कहते हैं रूढ़ी और प्रथा। अब जैसे आप जानते हैं कि आप लोग जब शादी करके आए होंगे या कहीं-कहीं शादी के पहले भी कुछ प्रथाएं होती हैं, जैसे ये अंगूठी इसमें डाल के फिर खोजा जाता है। अब जिसको अंगूठी मिल जाती है वह शादी में राज करता है। शादी के बाद अगर अंगूठी पत्नी को मिल गई तो ऐसा माना जाता है कि पत्नी है ना, पति पर भारी पड़ेगी, पत्नी की बात हमेशा आगे चलेगी। और अगर पति को अंगूठी मिल जाती है तो ऐसा माना जाता है पति का जो बात बोला जाएगा वही जीवन भर चलेगा। ऐसी कॉन्सेप्ट की बातें चलती हैं जिसका वास्तविकता से कोई लेना देना नहीं है साथियों। बस एक ही कॉन्सेप्ट है जो ब्रह्मा जी ने बनाया है कि आप चाहे कुछ भी कर लें, चलेगा तो पत्नी का ही। अब आगे की बात, तो इसी रूढ़ी को हम समझते हैं। थ्री ए के कस्टम एंड यूजेस में क्या कह रहा है, इट सिग्निफाइज।
ये बहुत टाइट है, please observe it, please wait. अरे पता नहीं कौन सा, अभी आवाज आ रही क्या? यस, क्या मेरी वॉइस सभी को आ रही है? बता दो जल्दी से। अरे पानी यहीं पी लेंगे जी। वॉइस आ गई? वीडियो, वीडियो क्लियर है? बड़ी गजब की चीज हुई है, मैं बताऊंगा आपको। <laughs> हाँ जी, फाइन है क्या सब कुछ? ऑडियो वीडियो ओनली वॉइस आ रहा है, वीडियो प्रॉब्लम भी है। Please wait, please wait. Desktop ये होता है, ओके दिस वन। ये नया कॉन्सेप्ट कहाँ से लाए हो यार रोज रोज? हम्म, इससे क्या फर्क पड़ेगा? पूरा नया वीडियो वापस है। क्लास स्टार्ट है, सब परफेक्ट है अब। चलिए दोस्तों, आई होप, uh, सब डन हो गया है। आ गया मैं? ओके। एक्चुअली हुआ क्या, एक वायर नया लगाया इन लोगों ने, तो मुझे लगा वो काम का ही नहीं, मैंने निकाल के फेंक दिया उसको। <laughs> और मुझे क्या पता कि ये मुझे अड़ रहा था। एक्चुअली क्या मैं डोल डोल के पढ़ाता हूँ दोस्तों, तो ये वायर है एक, उसको मैंने निकाल के फेंक दिया, तब पता चला इससे ही कुछ कनेक्टिविटी नई टेक्निकली की हुई है। कोई बात नहीं। तो रूढ़ी क्या होती है? ऐसी रूढ़ियां जो कंटिन्यूअस चल रही है, यूनिफॉर्म तरीके से चल रही है और लॉन्ग टाइम से चल रही है। और दूसरी बात, provided that the rule is certain, जो रूल कैसा हो, निश्चित हो। ऐसा नहीं कि आज हमने अंगूठी ढूंढ लिया, हमारे बेटे ने अंगूठी नहीं ढूंढा। नहीं, बेटे से बेटे सबको अंगूठी ढूंढनी पड़ेगी। Provided that the rule is certain, not unreasonable. हाँ जी, रीजनेबल होना चाहिए, मतलब अंगूठी जो ढूंढ रहे हैं हम लोग, ये रीजनेबल होना चाहिए। अब ये रीजनेबल है कि नहीं आप लोग देखिए। तो कोई भी ऐसी प्रथा, अब आप ऐसा नहीं कह सकते हैं कि हमारे दादाजी ने, परदादाजी ने पांच शादियां करी है, अब हम भी करेंगे।
हमारे पिताजी ने करी, दादाजी ने करी, परदादाजी ने करी, हम क्यों नहीं करेंगे? हमारे परदादाजी क्रुएल्टी करते थे, महिला को बोलने नहीं देते थे, पिताजी भी नहीं बोलने देते थे, दादा भी नहीं बोलने, हम भी नहीं बोलने देंगे, हमारी प्रथा है। ऐसी प्रथा अनरीजनेबल होती है। तो प्रथा या रूढ़ी जो है वो रीजनेबल होनी चाहिए दोस्तों, और अपोज टू पब्लिक पॉलिसी नहीं होनी चाहिए। आगे नॉट लगा हुआ है, क्या कह रहा हूं, not oppose to public policy. अरे भाई इरेजर, हाँ, not oppose to public policy या पब्लिक पॉलिसी के अगेंस्ट भी नहीं होना चाहिए। फिर इसके आगे एक और बात, provided further that in the case of a rule applicable only to a family it has not been discontinued। हाँ, वही मैंने बोला कि किसी भी परिवार ने, किसी भी परिवार में कोई प्रथा चल रही है तो वो डिसकंटिन्यूड नहीं होना चाहिए, वो कंटिन्यू चलनी चाहिए, बीच में ब्रेक नहीं होनी चाहिए। अब आगे की बात देखिए, अब ये क्वेश्चन एग्जाम में बार-बार आता है तो इसके कीवर्ड्स को आप याद रख लीजिएगा। कीवर्ड कंटिन्यूअस, यूनिफॉर्म, फॉर, फॉर, uh, मतलब, uh, लॉन्ग टाइम से चलती आ रही हो, uh, रीजनेबल हो, पब्लिक पॉलिसी के अगेंस्ट नहीं हो और डिसकंटिन्यूड भी नहीं हो, मतलब कंटिन्यूअस हो। तो ये इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स हो गई जो आप एग्जाम में लिख के आ सकते हैं। अब देखिए डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, जैसा कि मैं जोधपुर से अभी पढ़ा रहा हूं, क्या हो गया, हाँ, जैसा कि मैं अभी जोधपुर से आपको पढ़ा रहा हूं, तो जोधपुर का ये फैमिली कोर्ट है, पारिवारिक न्यायालय जोधपुर। इसी ये कोई क्वेश्चन एग्जाम में क्या पूछा गया था, 200% this question has been asked in your examination. I hope Uttarakhand में या बिहार में पूछा हुआ ये प्रश्न है, ठीक है, इनका कुछ भी नहीं चल रहा है आज। तो उत्तराखंड और बिहार में पूछा गया था डिस्ट्रिक्ट कोर्ट का मतलब क्या होता है। डिस्ट्रिक्ट कोर्ट का मतलब होता है सिटी सिविल कोर्ट, बस इतना ही याद रखना है। जिला न्यायालय का मतलब होता है नगर सिविल न्यायालय। लेकिन एग्जाम में क्वेश्चन आया था, पूछ लूं क्या मैं, एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लूं क्या आया था मैं? अगर यस करो, थम्स अप करो तो पूछूं मैं आप सभी से, देखो आप बता पाते हैं कि नहीं बता पाते हैं। कमेंट नहीं देख पाता हूं, इसको चालू करिए। अब देखिए आगे की बात, प्री में एक क्वेश्चन आया था साथियों, प्री का प्रश्न बता रहा हूं, अभी एक सेक्शन आगे और आएगा, वहां पर भी सेम क्वेश्चन मैं पूछूंगा, इसलिए मैं आप सभी को बता रहा हूं। देखिए कि अगर कोई सूट फाइल करना है, सूट फाइल करना है डिवोर्स के लिए या जुडिशियल सेपरेशन जो भी है, ठीक है, पिटीशन फाइल करनी है। अब मेरी बात को सुनना, मैं क्या कह रहा हूं, तो कौन से कोर्ट में फाइल होगी? Option A district court, option B Option B family court. तो आप क्या आंसर लिखेंगे दोस्त, बताइए जल्दी से। अगर मैं कहूं कि कोई भी पिटीशन फाइल करना है, दो ऑप्शन आ गए आपके एग्जाम में कि डिस्ट्रिक्ट कोर्ट आ गया और फैमिली कोर्ट, तो आप कहां पर सूट फाइल करेंगे? नहीं अंजलि पांडे अभी तक तो नहीं है, अब फ्यूचर में देखते हैं धीरे धीरे। हम्म, तो देखो राइट आंसर होगा फैमिली कोर्ट। देखिए आजकल क्या है कि इन शादी वाले मैटर्स को डील करने के लिए एक स्पेशल कोर्ट का गठन हो गया है जिसे हम फैमिली कोर्ट के नाम से जानते हैं। इसलिए दोस्तों पारिवारिक न्यायालय जोधपुर भी जैसे बन गया है, ये डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जहां होता है ना वहीं पर ये बना हुआ है। तो आपका ये डिस्ट्रिक्ट कोर्ट आंसर ना होके पारिवारिक न्यायालय मतलब फैमिली कोर्ट आपका आंसर होना चाहिए। ठीक है, तो I hope अब आप ये गलती नहीं करेंगे अगर एग्जाम में यह प्रश्न पूछा जाता है तो। चलिए अगले प्रश्न की तरफ मूव ऑन करते हैं। एक प्रश्न है full blood, half blood and uterine blood. अब ये तीन तीन ब्लड हैं, चलो तीनों ब्लड को समझते हैं ये ब्लड क्या होते हैं। तो देखो, अच्छा फोटो देख के डिस्ट्रैक्ट नहीं होना है। अच्छा तो तीन ए का क्या कहता है? फुल ब्लड। हाँ, सेक्शन तीन जो आपका है ए बी सी, कुछ गड़बड़ लग रहा है यार। एक काम करो, इसको डी करो, ए बी, देखो बी में डिस्ट्रिक्ट कोर्ट आ गया, सी में आपका ये आ जाएगा full blood and half blood, D में आपका आई होप यूटेरिन ब्लड आ जाएगा। चेक करना जरा सा, कुछ गड़बड़ है दोस्तों इसमें, यस और नो? अभी क्लियर है क्या? एकदम सही लिखा है मैंने? हाँ, फुल ब्लड, थोड़ा सा टाइपिंग एरर हो गया था, इसको एकदम बढ़िया से कर देता हूं, है ना, प्लीज वेट, गलती पता नहीं कहां से हो गई। सपिंडा के लिए अलग क्लास लेने वाला हूं, प्लीज आप लोग समझे, थोड़ा सा कंटिन्यूटी मेरे को मेंटेन करने दे, सभी चीजें मैं आपको धीरे धीरे दे पाऊंगा, बैक टू बैक सारी चीजों का समय आता है, तो प्लीज वेट। देखिए full blood and half blood क्या होता है? पूर्ण रक्त और अर्ध रक्त। जब एक पिता हो और एक माता हो, ये सिंगल है कि नहीं है? जब एक पिता हो और एक माता हो, अगर इनका कोई बाबू पैदा होता है, उसके संबंध में बात कर रहा हूं, समझिएगा बात को। अगर इन हस्बैंड और वाइफ का कोई बच्चा पैदा होता है तो वो बच्चे के रेस्पेक्ट में ये पेरेंट्स, ये पेरेंट्स क्या कहलाएंगे? Full blood. Two persons are said to be related to each other by full blood when they are descendant from a common ancestor by the same wife. मतलब मान लीजिए दो बच्चे पैदा होते हैं इनको, ये दो बच्चे पैदा, दिख नहीं रहा है ना, ये दो बच्चे पैदा हुए हैं इनसे, एक और दो, अब ये दोनों बच्चों का रिलेशन, बहुत अच्छी चीज बता रहा हूं, इसको ध्यान रखिएगा, कोई भी स्टूडेंट इस पर ध्यान नहीं देता है, ना कोई लगभग एजुकेटर्स को मैंने देखा है, तो इस पे ध्यान रखिएगा। जब मैं बात करूंगा फुल ब्लड की और हाफ ब्लड की, तो कभी भी हमें पेरेंट्स का रिलेशन नहीं देखा जाता है कि पेरेंट्स का आपस में क्या संबंध है, नहीं, हम रिलेशनशिप चेक करते हैं दो बच्चों की कि इन दो बच्चों का संबंध जो है आपस में वो कैसा है, क्या इनके संबंध एक पिता एक पिता और एक माता से है। अगर एक पिता और एक माता है केवल इन दोनों के, तो ये आपस में सगे भाई बहन हो गए या भाई भाई हो गए, तो ये लोग कहलाते हैं फुल ब्लड। आई बात समझ में? सभी को समझ में आ गई? कहने का मतलब समझो, सिर्फ आप रटो मत कि one father one mother, no. अगर दो भाई हो या बहन हो, आपस में उनका संबंध जो है एक ही माता एक ही पिता से हो, तो वह संबंध जो है फुल ब्लड, कहने का मतलब होता है, हिंदी कहां गई, पूर्ण रक्त का संबंध कहलाता है। गेटिंग माय पॉइंट, यस और नो? पूर्ण रक्त का संबंध कहलाता है। अब आगे की बात, आपने देख रहे हैं, देखो मैं कोई भी चीज हंसी मजाक में नहीं लाया हूं, जो भी चीज लाता हूं मैं कॉन्सेप्ट वाइज आप सभी के समक्ष लेके आता हूं। तो कॉन्सेप्ट के वाइज कैसे लेके आता हूं, यह एक व्यक्ति है जिसने अड़तीस शादियां की है। कितनी शादियां की हैं? अड़तीस शादियां की है, लेकिन जिंदा कैसे है ये इस पे रिसर्च ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी को करना चाहिए। जैसे हमारे यहाँ कुंभ का मेला लगता है दोस्तों प्रयागराज में, तो उस पे ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के लोग आते हैं। स्टक क्यों हो रहा है दोस्त? हाँ, सभी कुछ क्लियर है क्या? यस। तो मैं अब वापस बता देता हूं, ये एक हाफ ब्लड का कॉन्सेप्ट है। यहां पर हाफ ब्लड का मतलब ये होता है दोस्तों, इससे आपको समझ में आ रहा होगा, एक हस्बैंड है और इसकी बहुत सारी डिफरेंट वाइफ्स हैं। अगर एक पति है और बहुत सारी पत्नियां हैं आपकी, तो आप हाफ ब्लड में कहलाएंगे क्या? गलत। आप नहीं, आपके जो बच्चे हैं इसके और इन सभी के जो बच्चे हैं उनका संबंध हाफ ब्लड का कहलाएगा। बच्चों का संबंध, पति पत्नी का क्या संबंध, वो तो पति पत्नी ही रहेंगे, उनका क्या संबंध आप चेक करोगे। यस और no? I hope you got my point. तो ये इतिहास में दर्ज हुआ था, इस व्यक्ति ने अड़तीस शादियां की थी दोस्तों। इस व्यक्ति ने कितनी कितनी पत्नियां रखी थी? अड़तीस औरतों से शादी कर ली और इतना बड़ा परिवार बनाया। तो इनको हम कह सकते हैं अर्धरक्त। ये फैक्ट है, ट्रू फैक्ट्स की बात करता हूं मैं हमेशा। अब देखिए, when they are descended from a common ancestor but by different wives, तो उनको कहा जाता है ये अर्ध रक्त से संबंधित है। अब आगे की बात चलते हैं दोस्तों।
अब देखो हमारी छोरियां क्या छोरों से कम है? नहीं कम है। अब देखिए दोस्तों, यूटेरिन ब्लड की बात करते हैं। Two persons are said to be related to each other by uterine blood when they are descended from common ancestors, ancestors by different husband. जब एक पत्नी की, मतलब एक लड़की की बहुत सारे हस्बैंड होते हैं, मतलब इस बच्चे के अंदर जो ब्लड है वो किसी एक का नहीं है, one two three more than one है, जिसको हम कह सकते हैं पॉलीएंड्री। तो पॉलीएंड्री अगर किसी ने किया है तो इस बच्चे का जो रिलेशन, मान लो इसको दो बच्चे होते हैं, एक ये बच्चा एक ये बच्चा, अब इसके पिताजी का कौन होंगे पता नहीं है, तो इन दोनों का जो संबंध है, जो रिलेशन है आपस में, वह संबंध एकोदर रक्त या फिर यूटेराइन ब्लड कहलाएगा। One husband different, one wife different husbands. I hope सभी को क्लियर हो गया होगा। डन डन या नहीं बताइए जल्दी से। अब एक बार वन लाइनर फॉर्म में देख लीजिए। अगर मैं कहता हूं फुल ब्लड, ध्यान से देखिएगा, फुल ब्लड, दूसरा होगा हाफ ब्लड, शॉर्ट में याद कर लो, तीसरा होगा यूटेराइन ब्लड, एकोदर, शॉर्ट में समझ लो। अब ऐसे ऐसे बेयर एक्ट में एक साइड में आप अपने लिख दीजिएगा बेयर एक्ट में, ठीक है। हाँ, एग्जाम्पल आप लेते रहिए, कोई बात नहीं। सुनो ना आप दोस्तों, फुल ब्लड में एक हस्बैंड एक वाइफ, हाफ ब्लड में एक husband many wife, uterine blood में एक वाइफ मैनी हस्बैंड। बोलो समझ में आया क्या? बस इतनी रामायण, इतनी चीजें नहीं समझनी, यही अगर आपको आता है आपका पॉइंट क्लियर हो जाएगा। हम्म, अब आगे की बात करते हैं दोस्तों। क्लियर हो जाए तो थम्स अप किया करो ताकि मुझे समझ में आए कि आप लोगों को समझ में आता जा रहा है ना, मुझे समझ में नहीं आता है फिर आप लोग सिर्फ थम्स अप किया करो, बस मुझे पता चलता जाए। अब एंसेस्टर का मतलब होता है फादर और एंसेस्ट्रेस का मतलब मदर, हमें समझना है। ई में आपका प्रेस्क्राइब मतलब प्रेस्क्राइब बाय रूल्स। अब एक सपिंडा रिलेशन होता है दोस्तों, सपिंडा रिलेशन क्या होता है हिंदी में बताओ, हिंदी में ही तो बताया, एक पति, एक प, एक हस्बैंड और एक वाइफ, एक हस्बैंड बहुत सारी पत्नियां, एक वाइफ बहुत सारे पति, ठीक। अब देखिएगा सपिंडा रिलेशन को बोलते हैं सपिंडा नातेदारी। अब इसको समझना बहुत जरूरी है, सपिंडा रिलेशन क्या होता है, तो ध्यान से देखिएगा। सपिंडा रिलेशन को मैं आपको सभी को समझाता हूं। सपिंडा relation with reference to any person extends as far as third generation, अच्छा इसको ऐसे पढ़ लो ना यार, सब यहां समझा देता हूं। अगर फादर की बात करते हैं तो फादर के केस में पांच जनरेशन तक ऊपरली पीढ़ी, और अगर मदर की बात करें, अपने फादर मदर को लेके ये समझिए, मदर की तीन जनरेशन तक की जो पीढ़ी होती है अपर केस में, ये जितनी भी पीढ़ी होती है इसमें आपस में आप शादी नहीं कर सकते। कैसे? जैसे आप अपने मामा जी के बेटा बेटी से शादी नहीं कर सकते, मामा नाना जी के भाई है कोई, उनके बेटा बेटी से शादी नहीं कर सकते, क्योंकि आप एक ही पिंड में आते हैं दोस्तों। इसी को ही कहते हैं सपिंडा रिलेशन। मतलब आपके परिवार का जो कनेक्शन है वो नियर बाय नहीं होना चाहिए। अगर एक पिंड में आ रहा है, अब पिंड कितना बड़ा होता है, अगर आपकी मम्मी जी की बात करें तो मम्मी जी के तीन पीढ़ी तक आप शादी नहीं कर सकते, और पिताजी के कम से कम, ध्यान से देखिए, कम से कम पांच पीढ़ी तक आप शादी नहीं कर सकते। गेटिंग माय पॉइंट? कभी आप देखें अपने गांव वांव में आप लोग रहते हैं तो गांव में पड़ोस के घर में, पड़ोस के पड़ोस के घर में आप शादी नहीं कर पाते हैं। क्यों? वो एक ही कास्ट के होते हैं और एक ही उससे पैदा हुए वंशज होते हैं, समझे? उनको आपको बताऊं, जो गांव में रहते होंगे ना यूपी बिहार में, उनको पता होगा, वहां पर कहते हैं भयवाद है हमारा ये, समझे कि नहीं समझे? मतलब भाई के ऐसे ऐसे ऐसे। Getting my point? I hope you got my point. अब देखिए डिग्री ऑफ प्रोहिबिटेड रिलेशनशिप, इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे हिंदू सक्सेशन एक्ट के टाइम बहुत अच्छे तरीके से, ठीक है। तो हिंदू सक्सेशन एक्ट भी मैं आपके लिए लेके आऊंगा दोस्तों, वहां पर मैं आपको डिग्री ऑफ प्रोहिबिटेड रिलेशन बताऊंगा। लेकिन अभी आप सोच लीजिए, प्रोहिबिटेड प्रतिषिद्ध नातेदारी का मतलब आप अपने जैसे चाची से शादी नहीं कर सकते, आप अपने मामी से शादी नहीं कर सकते, चाची के चाची से, मतलब समझो यार, ये सब शादियां क्या है, बिल्कुल मना है। ये प्रोहिबिटेड डिग्री ऑफ रिलेशनशिप आता है, शॉर्ट में भी इतना ही याद रखिएगा। एक केस था लैंडमार्क जजमेंट, उसको सुनिएगा दोस्तों। <clears throat> लक्ष्-, लक्ष्मीबाई वर्सेस भगवंत बुआ, 2013 सुप्रीम कोर्ट का ये अच्छा सा केस था। इसमें क्या बोला गया था, custom has the effect of modifying general personal laws. जो कस्टम होता है उसका एक मॉडिफाइंग इफेक्ट होता है जनरल पर्सनल लॉ में। यस प्रगति सिंह, बिल्कुल यू आर राइट। तो custom has the effect of modifying general personal law but it does not override statutory law unless the custom is expressly saved by it. Hindi में समझे, हिंदी में समझे, प्रथा सामान्य व्यक्तिक विधि को संशोधित करने का प्रभाव रखती है। आगे देखिए, परंतु अब एक बात बताओ, लॉ के अंदर अमेंडमेंट क्यों किया जाता है? कस्टम को देखते हुए, कस्टम के अकॉर्डिंग इसमें अमेंडमेंट होते हैं, परंतु यह अधिनियमित विधि पर अधिभावी नहीं होती है। लेकिन अगर कोई एक्ट बन गया है, कोई एक्ट बन गया है तो क्या उस पर कस्टम हावी होगा? नो, कस्टम हावी नहीं होगा।
लेकिन unless the custom is expressly saved by it, लेकिन अगर किसी कानून के अंतर्गत, किसी कानून के अंतर्गत कस्टम को ही सेव किया गया है, कस्टम को सेव किया गया है, पढ़ाने दो भाई लोग, कस्टम को सेव किया गया है, ठीक है, कि नहीं हम जो कानून बना रहे हैं वो सब सही है, लेकिन कुछ कस्टम ऐसे हैं जो अपनी जगह मेंटेन रहेंगे, उनको कोई छेड़ेगा नहीं। फॉर एग्जाम्पल, सातों जन्म तुझको पाते गोरी तेरे नैनों में हम बस जाते, सुना होगा आपने, दैट इज कॉल्ड सप्तपदी। ये सप्तपदी का कॉन्सेप्ट अभी मैं आप सभी को समझाऊंगा। ये सप्तपदी का जो कॉन्सेप्ट आया था दोस्तों, सात वो सात कस्में, सात चक्कर लगाए जाते हैं अग्नि के चारों तरफ। वो क्यों लगाए जाते हैं? क्योंकि वो ये कॉन्सेप्ट होता है कि मुझे सातों जन्म में मैं तुमको ही, तुम ही मुझे मिलो, ऐसा कुछ कॉन्सेप्ट है, पता नहीं। तो वही जो कॉन्सेप्ट है दोस्तों, उसको अगर सेव किया है किसी ने तो उसको कोई कानून बना के हटाया नहीं जा सकता, वो अपनी जगह प्रोटेक्टेड रहेगा। अच्छा, एक लाइन में बताओ ना सर, कहना क्या चाहते हो? एक लाइन में सुनो, एक लाइन में सुन लो। कानून बन गया, बधाई हो, कानून अपनी जगह है, लेकिन कानून कभी भी कोई भी कस्टम कानून से ऊपर नहीं हो सकता इन जनरल। लेकिन अगर उसी कानून ने उस कानून के अंदर कोई कस्टम को सेव कर रखा है कि भैया ये कस्टम अगर आपके यहाँ है तो आपके यहाँ वैलिड रहेगी, तो आप उस कस्टम को हटा कभी नहीं सकते। मतलब custom always prevail if saved by the law. अब देखो आगे की बात, custom must be proved by clear and unambiguous evidence. हाँ, अगर आप कोई चीज कस्टम के माध्यम से प्रूव करना चाहते हो तो आप उसको सेव कर सकते हो। आपको रीजंस देने पड़ेंगे, आपको एविडेंस देना पड़ेगा जो कि क्लियर और अनएम्बिगुअस, मतलब स्पष्ट एवं असंदिग्ध साक्ष्य के द्वारा आप प्रमाणित कर सकते हैं। It can not be extended by analogy और लॉजिकल प्रोसेस। कभी भी कस्टम को सादृश्यता अथवा तार्किक प्रक्रिया के द्वारा विकसित नहीं किया जा सकता। अब आप ये नहीं कह सकते हैं जाके कोर्ट में कि रीजनिंग हमारी ये कहती है कि पहले ऐसा हुआ होगा तो आज ऐसा होगा। आपको कोर्ट कहेगा इधर आ एक बार, चल साइड, समझे कि नहीं समझे? मतलब यहां रीजनिंग नहीं लगानी है, चुपचाप। जैसे एक एलएलबी के टाइम मैंने कोई लाइन पढ़ी थी दोस्तों, क्या लाइन थी कि जैसे ये मान लीजिए <clears throat> गार्डन है, ये मान लीजिए गार्डन है, और इस गार्डन में अगर कोई एक रास्ता बना हुआ है, ये पगडंडी बनी हुई है, ये क्या है, एक पगडंडी है। अगर ये पगडंडी से कोई जाता जा रहा है, जाता जा रहा है और ये सौ साल से जा रहा है, तो ये रास्ता बन जाता है, ये वे बन जाता है, ये रास्ता बन जाता है, इसको कोई अब रोक नहीं सकता।
उसी तरह से कस्टम भी होता है जो सौ सालों से चलती हुई आ रही हो, अब वो कस्टम कभी बीच में रुकी नहीं होनी चाहिए, निरंतर चलती हुई रहनी चाहिए, तो वह कस्टम भी क्या बन जाएगी, कानून बन जाएगा। अब उसे आप परिवर्तित नहीं कर सकते। आई होप सभी को क्लियर हो गया होगा। यस, अब सेक्शन फोर की तरफ मूव ऑन करते हैं। हम्म, देखिए सेक्शन फोर क्या कहता है साथियों, overriding effect of the act. मतलब इसको मैं एक काम करता हूं, इसको चार्ट फॉर्म में समझा देता हूं। ओवरराइडिंग, अ, इफेक्ट ऑफ एक्ट का मतलब क्या है, सुनना। जैसे एक Hindu Marriage Act क्या है, 1955, ये का, ये बात यूं बोल रहा है भाई, इसके पहले, इसको लिख देता हूं बिफोर। अगर कोई भी कानून कैसा है, बिफोर मतलब पहले का है। कानून क्या, कानून थोड़ी नहीं कह रहा है, ये कह रहा है कोई भी टेक्स्ट, रूल, इंटरप्रिटेशन। तो यहां पर लिख दो कोई भी टेक्स्ट, कोई भी रूल, कोई भी इंटरप्रिटेशन मतलब निर्वचन, नियम, या कोई भी, देखो क्या रेड में मैंने किया है, और एनी कस्टम और यूजेस, मतलब कोई भी कस्टम या यूसेज, प्लस कोई भी कस्टम है या कोई यूसेज है जो Hindu Marriage Act 1955 के कमेंसमेंट के पहले से है। कमेंसमेंट का मतलब क्या होता है, प्रारंभ, इसके प्रारंभ से ही चलता हुआ आ रहा है, बिफोर। कोई भी, वापस सुन लीजिए, Hindu Marriage Act 1955 के प्रारंभ से पहले, 1955 के पहले से कोई टेक्स्ट है, ये ढंग से नहीं बना क्या, रुकिए, अरे भाई क्या हो गया, हाँ, कोई भी रूल, अ, टेक्स्ट है, कोई भी रूल है, कोई भी इंटरप्रिटेशन है और कोई भी कस्टम या यूसेज है, इनके अलावा प्लस एक और बात कह रहा है, या कोई भी दोस्तों any other law in force है, कोई भी अन्य law, any other law in force है, तो ध्यान से सुन लीजिएगा, शैल सीज, क्या कह रहा हूं, शैल सीज, यहां पर लिखना है आपको आंसर शैल सीज, वो बंद हो जाएंगे, खत्म हो जाएंगे। अब सुनो क्यों खत्म होंगे, वापस से अपनी लाइन, कोई भी टेक्स्ट, कोई भी रूल, कोई भी निर्वचन इंटरप्रिटेशन, कोई भी रूढ़ी प्रथा, कोई भी अन्य कानून जो इस एक्ट के साथ इनकंसिस्टेंट है, क्या कह रहा हूं, इस एक्ट के साथ क्या है, इनकंसिस्टेंट है। इनकंसिस्टेंट का मतलब असंगत है, तो वो सारी के सारे कानून नियम क्या हो जाएंगे? सीज हो जाएंगे। बस बोलो, समझ में आया क्या? अरे समझ में आया क्या? नहीं आया क्या समझ में? जल्दी बताओ। राइटिंग की प्रॉब्लम आ रही होगी आई होप कि सर क्या गुड़ गोबर कर दिए सब। हाँ देखो सिंपल सी बात है, वापस बोल देता हूं, कोई भी एनी टेक्स्ट है, रूल है, इंटरप्रिटेशन है, अच्छे से लिख लो, या कोई भी यूसेस है, या कोई भी कस्टम है, या इसके अलावा कोई एनी अदर लॉ है, एनी अदर लॉ, चार्ट ऐसे बना लेना, जो ये सब क्या है, इनकंसिस्टेंट है। किसके साथ इनकंसिस्टेंट है? Hindu Marriage Act 1955 के साथ, तो वो शेल सीज हो जाएंगे, शेल शेल सीज हो जाएंगे। लो नया चार्ट बना दिया। और ये जो है इसके Hindu Marriage Act के 1955 के पहले के हैं ये सारे के सारे। बोलो आया क्या समझ में? अब तो आया समझ में। <laughs> ठीक है, डन। अब चलो आगे की बात करते हैं। ये रहा हमारा सेक्शन 4। सेक्शन 5 कल मैंने आपको अच्छे से बता दिया था। सेक्शन 6 की बात करते हैं। गार्जियनशिप को ओमिट कर दिया गया है, लेकिन आजकल प्री का लेवल बढ़ा दिया है। पूछ सकते हैं कौन से एक्ट के द्वारा इसको ओमिट किया गया है, तो चाइल्ड मैरिज रेस्ट्रेंट एक्ट 1978 के द्वारा इसको रिपील कर दिया गया है। अब देखिए सेक्शन 7 की बात करते हैं दोस्तों। Ceremonies for a Hindu marriage, Hindu विवाह के लिए क्या क्या सेरेमनीज हैं। तो देखिए अ हिंदू मैरिज, अब इसका एक प्री का प्रश्न है दोस्तों, ध्यान से देखिएगा। प्री का क्या प्रश्न है कि जो सेक्शन 7 का पॉइंट, एक, एक प्री का यहां प्रश्न आया था, प्री का यह प्रश्न आया था कि अगर मान लो ये लड़का है और ये लड़की है, लड़की को भी अच्छा बनाते हैं, ये लड़की है और ये लड़का है, तो क्या दोनों की अगर शादी की जाती है तो दोनों के, दोनों के, अरे दोनों के सेरेमनीज को, दोनों के सेरेमनीज को परफॉर्म करना आवश्यक है, परफॉर्म करना आवश्यक है। आंसर दीजिए दोस्तों, ये प्री का प्रश्न है, प्री का प्रश्न है। हम्म, जल्दी से बताइए, सबके कमेंट का वेट कर रहा हूं।
हम्म, चलिए जल्दी से चाय भी पी लिया एक कप। अब देखो तो यहां पर है ईदर ऑफ द टू, इस प्रश्न का आंसर यहां मिलेगा दोस्तों, सेक्शन 7 के क्लॉज 1 का। A Hindu marriage may be solemnized in accordance with the custom, customary rites and ceremonies of either party thereto. और यहीं पर प्री में लिखा हुआ था बोथ पार्टी, और मैंने टेस्ट लिया था, मॉक टेस्ट में क्वेश्चन दिया था, 90% लोगों ने इसी पर टिक लगाया था बोथ पार्टी पे। वादा कर लो कि कसम खाते हैं 7 जन्मों का, हम इसको गलत करके नहीं आएंगे, हम यही टिक करेंगे ईदर पार्टी देयर टू। मतलब अगर हिंदू विवाह के लिए कर्म कांडों की बात हो रही हो तो हस्बैंड या वाइफ, लड़का या लड़की में से किसी एक का भी रस्म अगर पूरा हो जाता है तो वह चल जाएगा। ऐसा कहीं जरूरी नहीं है कि दोनों के रस्मों को पूरा करना आवश्यक हो। गेटिंग माय पॉइंट, यस और नो? उत्तराखंड में आया हुआ है, बहुत बढ़िया। अब देखिए आगे की बात कर लेते हैं, दो तीन स्टेट में आया हुआ है। अब देखो दूसरा क्लॉज इसका क्या कहता है, सप्तपदी। सप्तपदी की बात समझ रहे हो? देख लो, ये अग्नि के फेरे लगा रहे हैं दोनों हस्बैंड और वाइफ, तो इसका मतलब क्या हो गया? Where such rites and ceremonies include the Saptapadi, that is the taking of 7 steps by the bridegroom and the bride jointly before the sacred fire, the marriage becomes complete and binding when the seventh step is taken. आपने गाना सुना होगा दोस्तों, जब तक पूरे ना हो फेरे साथ, ना ही दुल्हा ना ही दुल्हन। तो कहने का मतलब वही लाइन अंग्रेजी में लिख दिया इसने कि मतलब जहां ऐसी रीतियों और कर्म कांड के अंतर्गत सप्तपदी, सप्तपदी का मतलब होता है अग्नि के समक्ष वर और वधु द्वारा संयुक्ततः 7 पद चलना आती हो, वहां विवाह पूर्ण और आबद्ध कर तब होता है जब 7वां पद चला जाता है। गेटिंग माय पॉइंट, यस और नो? तो कहने का मतलब 7 steps, uh, completed by both of bride and bridegroom, then marriage is completed. आगे की बात, अब देखो आपको एक बात बताना चाहूंगा, थोड़ा सा टाइम लूंगा दोस्तों, हाँ थोड़ा सा मैं आपका टाइम लूंगा, पहले केस लॉ बता देता हूं फिर सुनिएगा। केस था Bhaurao versus state of Maharashtra, where Saptapadi, that means taking 7 steps by the bridegroom and bride jointly before the sacred fire is essential, it must be observed. जहां सप्तपदी आवश्यक हो वहां सप्तपदी को पूरा किया जाना चाहिए। यस, इट इज मैंडेटरी। अगर कस्टम कहता है तो आपको करना पड़ेगा, दैट्स इट। अब देखो आगे की बात, Bhaurao versus state of Maharashtra में 1991 में एक और बात आई थी सुप्रीम कोर्ट की, the proof of the performance of ceremonies is essential for a valid marriage.
कि क्या एक वैलिड मैरिज के लिए प्रूफ जरूरी है? The proof of the year, year वही वाला ईयर है। The proof of the performance of ceremonies, विवाह के कार्यकांडों के लिए के किए जाने का सबूत मान्य विवाह के लिए आवश्यक है। यस, अगर फोटोग्राफ्स वगैरह की बात किया जाए, हिंदू मैरिज, अ, जो रजिस्टर होता है उसके अंदर नाम दर्ज है, वो आवश्यक है। ये सब चीजें सेरेमनीज परफॉर्म की गई है, आपने सात फेरे लिए हैं, सिंदूर लगाते हैं, तो बिल्कुल इंपॉर्टेंट है। स्वर साहब, मैं सारी चीजें आपके लिए लेके आऊंगा, आप लोग धैर्य तो रखिए। मैं Hindu Marriage Act कराने के बाद आपका हिंदू एडॉप्शन, माइनॉरिटी, गार्जियनशिप, सक्सेशन धीरे धीरे सब लेके आ जाऊंगा, ठीक है। अभी एक यूपी मेंस की भी क्लास में लेके आ रहा हूं पंचायत के लिए। देखिए नोट कर, करिएगा, there should be following rites and ceremonies for a marriage to be solemnized in accordance with the शास्त्रिक मैनर्स। कहने का मतलब विवाह के शास्त्रिक रीति से अनुष्ठित किए जाने के लिए निम्नलिखित कर्मकांड आवश्यक हैं। पहला कर्मकांड क्या है भाई? सप्तपदी बिल्कुल आवश्यक है, विवाह होम और कन्यादान। हाँ, इनको पहले अब डाला गया है, इनमें ही एक अमेंडमेंट भी आया है, मैं आपको उसको भी इसके रेस्पेक्ट में बाद में समझाऊंगा, ठीक है। इसके अंदर कोई एक पॉइंट भी है, मैं लेटर ऑन स्टेज पे आपको इसको लेके आऊंगा। अब आगे की बात देखिएगा दोस्तों, एक मेरे मन में प्रश्न है, जैसा कि मैंने आप सभी से डिस्कशन करना चाहता हूं कि सेवन स्टेप्स, सेवन स्टेप्स कंपलसरी है, लेकिन जैसे हमारे जोधपुर में क्या होता है, चार स्टेप दुल्हा लेता है, तीन स्टेप दुल्हन लेती है, मतलब चार स्टेप हस्बैंड लेता है, तीन स्टेप वाइफ लेती है। चार प्लस तीन को सात माना जाता है। तो क्या यह राजस्थान में जो स्टेप्स लिए जा रहे हैं, क्या यह सही है? क्या यह सप्तपदी माना जाएगा? अब इसका आंसर बड़ा टेढ़ा है कि आप यूपी में जाएंगे तो यूपी में विवाह होम का मतलब, अभी ये बताऊंगा ना प्रगति सिंह, थोड़ा रुकिए तो सही। आ, जैसे वो आ, क्या कहते हैं स्वाहा, आप लोग करते हैं कि नहीं करते हैं प्रगति जी? स्वाहा जैसे लास्ट में तो वो कुछ डालते हैं लिक्विड और वाइट कलर का कुछ होता है, तो उसी को ही कहते हैं विवाह होम। तो विवाह होम का अब जरूरी नहीं है, ठीक है। मैं अभी लेटर ऑन स्टेज पे आपको बताऊंगा, चीजें समझे, थोड़ा इसको यहीं पर रहने दीजिए। Thank you so much. बिल्कुल मैं आप सभी को बता देना चाहता हूं, जैसा कि कमेंट मैंने अभी पढ़ा कि एचजीएस के लिए अगर आप प्रिपेयर कर रहे हैं तो बहुत, तो मैं आपको बता दूं, अभी एक जज साहब ने भी मुझे फोन किया था, क्योंकि अभी जो जो सब्जेक्ट्स मैं डील करता हूं, जिस लेवल पे डील कर रहा हूं, आपको बता दूं अगर आप एचजीएस के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं it will be very fruitful for you also. अच्छा, अब आगे की बात, जैसे मैंने एनडीपीएस एक्ट वगैरह पढ़ाया, आर्म्स एक्ट वगैरह, ये सब एच एच के पार्ट होते हैं। अब सुनो आगे की बात, ध्यान से मैं क्या कह रहा हूं कि सेवन स्टेप्स की जगह राजस्थान में फोर प्लस थ्री है, तो क्या ये सही है? अरे भैया, हमारे राजस्थान का कस्टम ये कहता है कि ये बिल्कुल सही है। तो अगर राजस्थ अगर राजस्थान के अंदर सौ सालों से कस्टम चलती आ रही हो कि सात फेरे नहीं, क्या हो गया है, सात फेरे नहीं, हम तो चार प्लस तीन लेंगे, दोनों पति पत्नी मिलकर सात पूरा करेंगे, तो क्या यह सही है? बिल्कुल, it is a valid marriage. यह वैलिड मैरिज के कॉन्सेप्ट में आएगा क्योंकि इसका कस्टम अलाउ कर रहा है दोस्तों। अब आगे की बात, शादी वादी कर ली तो रजिस्ट्री रजिस्ट्रेशन भी तो कराओगे आप लोग। रजिस्ट्रेशन कहां कराओगे आप लोग? तो देखो, for this purpose registration of Hindu marriage, अगर आपने सेक्शन एट ये कहता है अगर आपने शादी कर ली है दोस्तों तो आपको क्या करना पड़ेगा, उसका रजिस्ट्रीकरण कराना पड़ेगा। इसके लिए राज्य सरकार ने नियम बनाए हैं। देखिए, for the purpose of facilitating the proof of Hindu marriage, the राज्य सरकार मतलब state government may make rules. तो रजिस्ट्रेशन के संबंध में अगर आप हिंदू हैं, विवाह करते हैं, तो आपके रजिस्ट्रेशन के संबंध में जो नियम कानून है वो कौन बनाते हैं? राज्य सरकार। अरे भाई, एक राज्य के अंदर शादी कर रहे हो, ऐसा थोड़ी ना है कि कह दोगे मैं यूपी का हूं और मैं शादी कर रहा हूं महाराष्ट्र में, तो ये नेशनल लेवल का मुद्दा हो गया, तो अब सेंट्रल गवर्नमेंट कानून बनाएगी। अरे ऐसा नहीं है भाई, ऐसा तो नहीं है कि आप एक पांव उत्तर प्रदेश में रखोगे और दूसरा पांव मुंबई में रखोगे, अलग हो जाओगे, तो इसलिए नेशनल लेवल का मुद्दा नहीं, ऐसा नहीं सोचना कभी, इंटरप्रिटेशन ऐसे कभी नहीं करनी। आप किसी एक जगह पर पति पत्नी शादी करोगे तो उस जगह को राज्य सरकार ही हैंडल करती है, इसलिए राज्य सरकार रूल बनाती है। और जो आपका नाम है, जो आपकी एंट्री है, एंट्री वर्ड कहां गया? हाँ, entered in a Hindu marriage register. देखिए दोस्तों, मैं आपको बता दूं, एक हिंदू मैरिज रजिस्टर होता है, एचएमआर कहते हैं। शॉर्ट में इसके आगे लिख दो एचएमआर, इस सेक्शन के आगे शॉर्ट में लिखो एचएमआर। तो जो हिंदू मैरिज रजिस्टर होता है दोस्तों, इसी रजिस्टर में उस व्यक्ति की शादी की एंट्री की जाती है। अगर किसी व्यक्ति ने शादी कर ली और उसने इसमें रजिस्ट्रेशन नहीं कराया तो उसको दंड देना पड़ेगा अधिकतम पच्चीस रुपए का। याद रख लीजिएगा, अगर किसी व्यक्ति ने शादी कर ली और उसने इस रजिस्टर में एंट्री नहीं कराई, क्या कह रहा हूं, उस इस रजिस्टर में एंट्री नहीं कराई तो उसको दंड दिया जाएगा जुर्माने के रूप में अधिकतम पच्चीस रुपए। अरे सह लोगे कि नहीं लोगे दंड, ये बस सह लेना अगर दिक्कत आए तो, लेकिन रजिस्ट्रेशन कराइए ना जी। अब चौथे नंबर पर देखिए क्या कह रहा है, जो ये डॉक्यूमेंट्स होते हैं, हिंदू मैरिज रजिस्टर होता है दोस्तों, यह रजिस्टर ओपन होता है इंस्पेक्शन के लिए, कभी भी इसको इंस्पेक्ट किया जा सकता है, देखा जा सकता है, <clears throat> मतलब इसका निरीक्षण किया जा सकता है, युक्तियुक्त समय पर खुला रहेगा उस टाइम।
दूसरा पॉइंट क्या कह रहा है, क्या इसे एविडेंस के रूप में एडमिसिबल किया जा सकता है? Yes, it shall be admissible as an evidence of, of, uh, statements there in content. जो स्टेटमेंट इस रजिस्टर में होता है, इस बुक के अंदर हिंदू मैरिज एचएमआर के अंदर जो होती है जानकारी, वह एविडेंस के रूप में भी, अ, एडमिसिबल कोर्ट में होता है। आगे की बात, हाँ, अगर कोई इसकी कॉपी मान-, मांग रहा हो, इसका कोई एक्सट्रैक्ट मांग रहा हो, सर्टिफाइड एक्सट्रैक्ट, तो क्या उसको दिया जा सकता है? हाँ, आप अगर आपने प्रेस्क्राइब्ड फी पे कर दी है तो आपको वह भी दिया जा सकता है। ठीक है अविनाश मौर्य, कल से करता हूं। अब देखिए आगे की बात, क्लॉज 5 क्या कहता है? अगर मान लीजिए आपने शादी कर ली, आपने अगर शादी कर ली, आपने एंट्री एचएमआर में नहीं कराई, हिंदू मैरिज रजिस्टर में एंट्री नहीं करवाई, तो क्या होगा? तो क्या होगा? क्या आपकी शादी जो है वो इनवैलिड हो जाएगी? क्या आपकी शादी इनवैलिड हो जाएगी क्या? नो, तब भी आपकी शादी क्या रहेगी? वैलिड मैरिज कहलाएगी। बस इतनी सी बात। The validity of any Hindu marriage shall in no way be affected by the omission to make the entry. अगर एंट्री नहीं होती, भूल जाते हैं, तो भी शादी तो वैलिड ही होगी, है ना। अगर मान लो शादी इनवैलिड कर दिया तो पत्नियां लेके झाड़ू आ जाएंगी, कहाँ गया एचएमआर, कौन बनाता है, रजिस्ट्रार बने हो, आओ कूच देते हैं तुमको। तो समझो दुर्गा बन जाएगी, काली बन जाएगी, तब क्या करोगे? इसलिए इसको कहा गया भैया इनवैलिड नहीं है, शादी तो वैलिड रहेगी, फाइन देते रहो 25 रुपए। श्रीमती सीमा वर्सेस अश्विनी कुमार का लैंडमार्क जजमेंट आया था 2006 सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। इसने क्या बोला दोस्तों? This case is related with the registration of marriage. Exam में पूछा हुआ प्रश्न है ये, प्री के अंदर ये आया था आपका कि भैया जो सीमा वर्सेस अश्विनी कुमार का केस है यह किससे संबंधित है? यह सेक्शन 8 से संबंधित है जो रजिस्ट्रेशन ऑफ मैरिज की बात करता है। इसमें क्या बोला गया? The Supreme Court has directed that marriages of all persons belong to any religion be registered. अब देखो ये क्या कह रहा है, बिलोंग्स टू एनी रिलीजन। अब इसने, अब ये सेक्युलर बात कह रहा है, ये सेक्युलर हो गया है दोस्तों ये केस, इसे सेक्युलर केस भी मैं कह सकता हूं। सेक्युलर केस क्यों? चाहे आप हिंदू हो चाहे आप मुस्लिम हो, देखिए मेरी बात, आपको रजिस्ट्रेशन कराना अनिवार्य है। ऐसा नहीं है शादी करने के बाद सारे लोग एक धड़े पर आ जाते हैं, चाहे आप हिंदू हो चाहे आप मुस्लिम हो। शादी हो गई पति पत्नी तब भी कहलाओगे, चाहे आप मुस्लिम हो और चाहे आप हिंदू हो चाहे आप क्रिश्चियन हो। अब पति पत्नी हो तो एचएमआर के अंदर रजिस्ट्रेशन कराइए। अगर आपने एचएमआर के अंदर, अ, रजिस्ट्रेशन नहीं कराया तो 25 रुपए फाइन दीजिए। तो यही कह रहा है आप किसी भी धर्म से हैं, आपका रेस्पेक्टिव स्टेट में, अ, जो है, अ, वहां पर आपका रजिस्ट्रेशन हो जाना चाहिए। ठीक है, registration of Hindu marriage should be made compulsory. अच्छा, क्या रजिस्ट्रेशन कराना ऑप्शनल है?
क्या रजिस्ट्रेशन कराना ऑप्शनल है? जल्दी बताओ, ये आता है एग्जाम में। No registration of Hindu marriage, ये भी प्री का प्रश्न है। Would should be made compulsory, Hindu विवाह के रजिस्ट्रीकरण को अनिवार्य बनाया जाना चाहिए। बिल्कुल। अब देखिए आगे की बात करते हैं दोस्तों। कल मैंने अभी हमने अभी हमने आ, अभी हमने सेक्शन एक से लेके आठ तक को कर लिया है कंप्लीट। अब मैं आपको नौ बताऊंगा, फिर उसके बाद दोस्तों सेक्शन पांच से कनेक्ट करूंगा दस को, ग्यारह को, बारह को, तेरह को। Let's start. चलिए नौ को एक बार डील कर लेते हैं। तो नौ को डील करने से पहले मैं आप सभी को बताना चाहूंगा कि रेस्टिट्यूशन ऑफ कंजुगल राइट्स, कहने का मतलब जो आपका चैप्टर तीन है दोस्तों Hindu Marriage Act का, इसी चैप्टर तीन में दो सेक्शंस की रेंज आती है, एक तो नौ आता है और एक दस आता है। आई हो जरा चेक कर लीजिएगा। तो चैप्टर तीन में रेस्टिट्यूशन ऑफ कॉन्जुगल राइट्स की बात की जाती है, दाम्पत्य अधिकारों का प्रत्यास्थापन, और जुडिशियल सेपरेशन की बात भी यही आती है, जिसे हम न्यायिक पृथक्करण कहते हैं। देखो एक अच्छी सी बात बताऊंगा, याद रखोगे जीवन भर। रजिस्ट्रेशन करना जरूरी है या नहीं? अरे बोला ना कंपलसरी है दक्ष, दक्षित जी, अभी मैंडेटरी वर्ड लिखा। अब देखो सेक्शन नाइन जो है साथियों, ये कहता है, क्या कहता है, और फिर सेक्शन टेन भी कुछ कहता है। तो देखो इसमें एक बात याद रखना, जो सेक्शन नाइन है और जो सेक्शन टेन है ये जुडिशियल सेपरेशन की बात करता है, और ये जो है रेस्टिट्यूशन ऑफ कॉन्जुगल राइट्स की बात करता है। याद कर लो। लेकिन अगर मैं अपनी घर की भाषा में बात करूं, अरे कहना क्या चाहते हो, तो ये कहना ये चाहता है साथियों कि ये जो है ना, ये ये क्या कहता है आपको, ये अलगियाता है आपको कि बचाता है आपको शादी को, बता सकते हैं? रेस्टिट्यूशन ऑफ कॉन्जुगल राइट्स ये आपके प्यार समन्वय को बढ़ाता है, हस्बैंड और वाइफ के प्यार को बढ़ाने वाला सेक्शन। मतलब ये आपको अलगियाता नहीं है, आपको लगाव कराता है। जबकि जुडिशियल सेपरेशन क्या करता है, ये अलगियाने का काम करता है। गेटिंग माय पॉइंट, आपको सेपरेट करता है। तो कहने का मतलब एक वर्ड में कि सेक्शन नाइन क्या है, ये शादी को बचाने का काम कर, करता है। सेक्शन टेन क्या करता है, जुडिशियली सेपरेट करता है। मतलब आपको डिवोर्स के पहले के ये स्टेप्स हैं जो आपको अलग करना, तो ये आपको लगाव और ये आपको अलगाव याद रह जाएगा क्या। अब आगे की बात, अब conjugal rights and judicial separation को समझने से पहले हमें यह भी सोचना है कि डिवोर्स का भी मैटर होगा तभी ये कॉन्सेप्ट आया होगा, वरना तो इस कॉन्सेप्ट को आने की जरूरत ही नहीं। अगर कोई व्यक्ति गया होगा, अरे हमको तो तलाक चाहिए इस पति से हमारे, हमको तो डिवोर्स चाहिए, तो कोर्ट कहता है रुको जरा, आपको तलाक नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि आपने शादी के समय कहा था कि सातों जन्म तुझको पाते, अब तुम सातों जन्म के लिए जिसके साथ जुड़ी हो उसको तुम एक झटके में तोड़ नहीं सकती हो, तुम्हें कम से कम कितने टाइम वेट करना पड़ेगा? अप्रोक्स एक साल तक आप वेट करेंगे, ठीक है। एक साल में हम देखेंगे कि आपके रिश्ते सुधर जाएं तो ठीक है, वरना आपको सेक्शन तेरह में डिवोर्स दे दिया जाएगा। देखो आपको एक बात और बता देना चाहता हूं, डिवोर्स को स्टार्ट करने से पहले डिवोर्स जैसा कॉन्सेप्ट हमारे हिंदू में कभी नहीं होता था। हिंदुओं में यह माना जाता था जिस व्यक्ति ने जिस महिला से एक बार शादी कर ली वह सात जन्मों तक उसका साथ रहेगा ही रहेगा और कभी भी वह एक दूसरे को डिवोर्स नहीं दे सकते हैं। लेकिन हमारा जो मॉडर्न हिंदू लॉ है जहां पर ये डाले गए हैं एक्ट वगैरह, यहां पर डिवोर्स का कॉन्सेप्ट लेके हम लोग आ गए हैं with few restrictions like one year. अब चलते हैं आगे की तरफ, सेक्शन नाइन की बात करते हैं प्री पॉइंट ऑफ व्यू से and mains point of view से। रेस्टिट्यूशन ऑफ कॉन्जुगल राइट्स क्या होता है? हाँ, सिक्स मंथ्स, सिक्स मंथ्स, ठीक है, ओके। तो रेस्टिट्यूशन ऑफ कॉन्जुगल राइट्स क्या होता है? अभी सिक्स टू एटीन मंथ्स का भी बात करेंगे हम लोग, वो एक ईयर का पीरियड भी देखेंगे। अब देखिए दाम्पत्य अधिकारों का प्रत्यास्थापन क्या कहता है? Where either of the husband और द वाइफ, क्या कह रहा हूं, ईदर ऑफ द हस्बैंड और द वाइफ, पूरा बेयर एक्ट को निचोड़ के समझा रहा हूं, सुनिएगा। हर कोई इसको गलत समझता है इस सेक्शन को। Where either of the husband और wife has without reasonable excuse, point to be noted, without reasonable excuse withdrawn from the society of the other. जरा बताइए, without reasonable excuse withdrawn from the society of the other, इसका मतलब क्या होता है? सोसाइटी का मतलब आप लोग सोच रहे होंगे सोसाइटी का मतलब होता है समाज, सोच रहे हैं, तो ये बिल्कुल आप गलत सोच रहे हैं। इस एक्ट में, इस सेक्शन में सोसाइटी का मतलब समाज नहीं है, इसका मतलब होता है हिंदी में आपका <clears throat> साहचर्य। साहचर्य मतलब जो हस्बैंड और वाइफ का आपस में संबंध है, पति और पत्नी का जो आपस में प्रेम है, जो आपस में प्रेम लगाव है, प्रेम कह दो, लगाव कह दो, स्नेह कह दो, आपस में रहने का जो ढंग है, जिस प्रेम से वो रह रहे थे, उसी को सोसाइटी बोला गया है हमारे एक्ट में। मतलब जो पति पत्नी आपस में रह रहे हैं उनका आपस में जो रिलेशन मेंटेन हुआ है, जैसे समाज में आपका समाज से रिलेशन है, सोसाइटी मतलब पति पत्नी का जो आपस में समन्वय है। When either of the husband, चाहे पति ने पत्नी को छोड़ा हो या पत्नी ने पति को छोड़ा हो बिना किसी कारण के उसका साथ, द एग्रीव्ड पार्टी, अब एग्रीव्ड पार्टी मेल भी हो सकता है फीमेल भी हो सकता है, तो जो मेल या फीमेल जो पीड़ित है बेचारा, जो कह रहा है हमें छोड़ के तुम चले गए ना, तो वहां पर क्या होगा, may apply by petition to the district court. Point to be noted. तो जो व्यक्ति पीड़ित है, जिस, जिस, जिसको छोड़ के, जिसको छोड़ के वो चला गया है या चली गई है, एक बात बता दूं, गया तो कभी होता ही नहीं यार, 99%, 99% क्या होता है, चली गई है। फोन आ गया, मम्मी जी, अब मम्मी जी जब बतियाने लगेंगे तो बोलो घर कहां से चलेगा। तो हमेशा याद रखिएगा, आपकी शादी हो जाए तो आप कभी भी मम्मी जी से ज्यादा बात नहीं करिए, करिए आप 2 घंटे, लेकिन अपने पति के घर की बात अपने मायके में कभी नहीं करें भूल के। आपका घर बर्बाद होने का ये पहला स्टेप होता है। तो हमेशा दोस्तों देखो, बुरा मत मानिएगा, गर्ल्स मेरे को मालूम है ट्रोल करेंगे, लेकिन आप लोग भी जानते हैं इससे क्या होता है, विवाद उत्पन्न होता है। हाँ मांज लिया बर्तन, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं कहना चाहिए। आप बात करिए, अपने, अपने दुख दर्द को बांटिए, घर के दुख दर्द को वहां मत बांटिए, जिससे आपका रिलेशन मेंटेन रहेगा। तो देखो वापस सुनो, अगर हस्बैंड और वाइफ ने किसी एक दूसरे को छोड़ दिया है बिना किसी कारण के, एक दूसरे की सोसाइटी को, साहचर्य को, तो जो एग्रीव्ड पार्टी है, जो व्यथित पक्षकार है, वह पिटीशन फाइल कर सकता है। वह क्या कर सकता है दोस्तों, वह अर्जी अर्जी अपना अर्जी के माध्यम से आवेदन कर सकता है किसी भी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट को, जिला न्यायालय को। क्या कि भैया मेरा रेस्टिट्यूशन करवाइए कॉन्जुगल राइट्स का, मतलब मेरे दाम्पत्य अधिकारों को वापस मिलवाइए। दाम्पत्य अधिकार का मतलब क्या हो गया, पति को पत्नी का साथ और पति को पत्नी का साथ और पत्नी को पति का साथ। तो मतलब हस्बैंड और वाइफ को दोनों का एक दूसरे का साथ मिलना जरूरी है, उसे ही कहते हैं कॉन्जुगल राइट्स। अरे समझो ना यार, पत्नी पति है तो पत्नी का जरूरत नहीं होगा उसको, बस वही ये बोल रहा है। अब आगे की बात, आगे की बात, द कोर्ट, अब कोर्ट को एप्लीकेशन गया डिस्ट्रिक्ट कोर्ट को, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट को पीड़ित पक्षकार ने एप्लीकेशन दे दिया और चला गया वहां पे। अब अगर कोर्ट सेटिस्फाइड होता है ट्रूथ को, truth of the statement made in such petition and that there is no legal ground why the application should not be granted, कि मतलब भैया इसको रेस्टिट्यूशन का एप्लीकेशन क्यों नहीं दिया जाए जो पीड़ित आया है, ये पीड़ित सही कह रहा है कि भैया इसने शादी करी है, इसका मैरिटल राइट्स है साथ में रहने का, तो इसके पक्ष में क्यों फैसला नहीं दिया जाए। अगर कोर्ट सेटिस्फाइड हो जाता है तो वो कोर्ट क्या कह सकता है, may decree restitution of conjugal rights. तो वह कोर्ट क्या कर सक-, कर सकता है, एक डिक्री पारित कर सकता है कॉन्जुगल राइट्स को रेस्टिट्यूशन का। बोलो आया क्या समझ में? तो कोर्ट कौन सा कोर्ट है जो, आंसर दीजिए मेरे इस प्रश्न का। अब ये सेक्शन समझ में आ गया ना सभी को?
होगा, डिक्री का एग्जीक्यूशन होगा। अगर मान लीजिए अभी अभी आगे आ, आ, उत्तम जी बात बता रहा हूं, अब मान लीजिए पति छोड़ के चला गया पत्नी को, तो पत्नी बेचारी अकेली है, तन्हा है, तो पत्नी आपकी प्रॉपर्टी की ऐसी तैसी कर देगी, अटैच करवा सकते हैं अगर आपने डिक्री का एग्जीक्यूशन नहीं किया तो आपकी प्रॉपर्टी जब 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 जैसे बुलडोजर बाबा क्या करते हैं, बुलडोजर से अपना घर ढहाते हैं, तो कैसे भागे दौड़े आ जाते हैं लोग, वैसे ही होगा आपके साथ। तो अब यहां पर यह प्रश्न आता है कि एक व्यक्ति जो रेस्टिट्यूशन ऑफ कॉन्जुगल राइट होता है, इसका पिटीशन जो है वो कहां फाइल करेगा? ये करेगा डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में या फिर फैमिली कोर्ट में? अब बताइए आंसर क्या होगा। यह भी एक प्रश्न आया था, जल्दी बताना भाई। अरे अभी तो बताया, पति पत्नी कोई भी देखो साथ कोई किसी का भी छोड़ सकता है, पति पत्नी का साथ छोड़ सकता है, पत्नी पति का साथ छोड़ सकती है, तो दोनों को ही, दोनों के लिए है ना, बोथ पार्टी के लिए। तो देखो आपको राइट आंसर दोस्तों मैं देख पा रहा हूं, फैमिली कोर्ट ही राइट आंसर देके जाना है, क्योंकि फैमिली मैटर्स को डील करने के लिए डिस्ट्रिक्ट कोर्ट को के अंदर फैमिली कोर्ट का गठन, व्यवहार न्यायालय का गठन हो चुका है। अगर फैमिली कोर्ट नहीं है तो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में आप जाइए दोस्तों। डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के अंदर ही फैमिली कोर्ट का छोटा सा कमरा बना होता है। बोलो आया क्या समझ में, यस और नो, जल्दी बताओ। अब देखिए आगे की बात, सेक्शन 9 के अंदर कुछ हम लोग इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को भी डील कर लेते हैं। Restitution of conjugal right is available to both husband and wife. यह पति और पत्नी दोनों को यह अधिकार प्राप्त है कि वो एक दूसरे के कॉन्जुगल राइट्स की डिमांड कर सकते हैं। अब देखिए दूसरी बात, the object of section 9 is to preserve the marriage. अच्छा, मैंने पहले ही बोला कि जो धारा 10 वो अलगियाता है, लेकिन जो धारा 9 है, सेक्शन 9 है, वो आपको एक करता है। अब यही बात यहां मैंने बोली है, धारा 9 का उद्देश्य विवाह को संरक्षित रखना है, मतलब आपकी शादी को बचाकर आपको आगे बढ़ाना है। आप लोग कई बार देखते हैं ना कि पति छोड़ के चला गया, तो उस पति को भी ये मिलवाता है कि आओ भाई पत्नी है आपकी। सरोज रानी वर्सेस सुदर्शन, ये केस अभी आपका आया था। Yes, this is for pre and mains both. आप देखिए मैं आपके लिए लैंडमार्क जजमेंट्स लेके आ रहा हूं, केसेस लेके आ रहा हूं, मोर देन आंसर राइटिंग भी आपको बना रहा हूं। तो अब आप और मेंस में क्या लिखेंगे जी? अब सुनिए, सरोज रानी वर्सेस सुदर्शन, ये आपका केस प्री में भी पूछा हुआ था, ये मेंस में भी लिखना होता है। अभी उत्तराखंड के एग्जाम में भी यह केस का एक ऑप्शन में आया था, एबीसीडी ऑप्शन होता है ना, उसमें ये एक ऑप्शन था सुदर्शन वाला। तो भारत में पति पत्नी का एक दूसरे के साथ रहने का अधिकार किसी कानून का ही देन नहीं है, बल्कि यह अधिकार विवाह जैसी अवधारणा में अंतर्निहित है।
बड़ी अच्छी बात बोली है इसने। कैसे? देखो, शादी जब हुई थी, शादी का मतलब विवाह, हिंदू विवाह अधिनियम कब बना? 1955 में। हिंदू विवाह अधिनियम 1955 में बना। लेकिन हमारे दादा ने कब शादी करी? 1901 में, 1910 में, 1920 में, 30 में, जो भी हो सकता है। तो क्या वो शादी शादी नहीं थी? मतलब तुम 1955 के बाद शादी करोगे तभी शादी है? अगर ऐसा कह दिए तो दादाजी उठा के आपको फेंक देंगे कि बेटा ऐसा कैसे बोल रहा है। तो वही ये बात कह रहा है, भारत में पति पत्नी का एक दूसरे के साथ रहने का अधिकार किसी कानून से नहीं मिला है। ये अधिकार तो विवाह जैसी अवधारणा में ऑटोमेटिक इन्वॉल्व होता है, इनबिल्ड होता है। कोई एक्ट ये नहीं कह रहा है कि तुम पति पत्नी अब साथ में रह सकते हो, नो। अब देखिए, such right is inherent in the very institution of the marriage itself. जैसी आप शादी करते हैं आपके अंदर वो राइट आ जाता है। सेक्शन 9, अब एक क्वेश्चन भी आया था दोस्तों, ध्यान से सुनिएगा। सेक्शन 9 का कॉन्स्टिट्यूशन से जोड़ा गया था। Section 9 of the act can not be held to be violative of article 14 and 21 of the constitution. मतलब जो धारा 9 है उसे कभी भी ये नहीं कहा जा सकता कि ये तो वॉयलेशन है किसका, आर्टिकल 14 और आर्टिकल 21 का। अच्छा, ये क्यों जोड़ा संविधान से? बड़े बड़े मजेदार चीजें हैं दोस्तों, ये संविधान से क्यों जोड़ा बताओ, कोई बता सकता है? देखो मैं बताता हूं आपको। Can not be held to be violative of article 14 and 21, मतलब जो सेक्शन 9 है यह 14 और 21 आर्टिकल, इसे गोल्डन ट्रायंगल बोलते हैं क्या? नहीं, इसको कभी गोल्डन ट्रायंगल नहीं बोलते हैं, वो संविधान में अलग है गोल्डन ट्रायंगल। अब इसको क्या वॉयलेशन में है? नो वॉयलेशन। बट क्यों वॉयलेशन में नहीं है? अब बताओ, कोर्ट ऑर्डर, अ, डिक्री पारित करता है इस, इस व्यक्ति को कि भाई तू जा, इस पत्नी के साथ रहेगा, तेरे को जाना ही पड़ेगा, तुझे जीना है सिर्फ इसके लिए। <laughs> अब कोर्ट की डिक्री पारित हो गई मान लीजिए, तो इसी को ही कहते हैं रेस्टिट्यूशन ऑफ कॉन्जुगल राइट्स। बिना कारण से तुम अलग नहीं रह सकते। अब बताओ जैसे आपको कौन बताए कि कारण क्या रहे होंगे, वो कारण तो बेचारे का दिल जानता होगा। अब बताओ इसको, ये कह रहा है, ये कह रहा है कि मैं इस, इस लड़की माइनस होता है, लड़का प्लस, ऐसे बना देता हूं कि मैं इसके साथ नहीं रहना चाहता हूं, मुझे जीने का अधिकार है। ये क्या बोल रहा है? मुझे जीने का अधिकार है, ये मुझे जीने नहीं देती है। तो इस बेस पर इसने कहा सेक्शन 9 जो है ना, ये आर्टिकल 21 का वॉयलेशन कर रहा है। तो ये बोला गया नो, नेवर। कभी भी आपको अगर कहा जा रहा है कि अगर आपको सेक्शन 9 में कहा जा रहा है कि पत्नी के साथ रहिए, तो यह नहीं कह सकते हैं कि आप मेरे जीने का अधिकार छीन रहे हैं, I have right to life. अरे भैया, आपने स्टेटस नहीं देखा है, माय वाइफ माय लाइफ, तो वही कोर्ट भी कह रहा है कि भैया ये 21 का वायलेशन नहीं है, योर वाइफ योर लाइफ। अब आगे की बात, फिर आता है दूसरा कॉन्सेप्ट दोस्तों, आर्टिकल 14 होता है राइट टू इक्वालिटी, इक्वालिटी, समानता का अधिकार। समानता का अधिकार क्या कहता है कि, अ, कभी भी इसके साथ आप आर्टिकल 15 को भी जोड़ सकते हैं, डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया जाएगा, ऐसी कई सारी चीजें हैं। तो क्या ये जो पति को पत्नी के साथ या पत्नी को पति के साथ रखा जा रहा है, क्या ये आर्टिकल 14 का वायलेशन है, अनुच्छेद 14 का? तो ये बोला नहीं, यह भी इक्वालिटी की बात कर रहा है, क्योंकि एवरीवन हैज इक्वल राइट, बिल्कुल बिल्कुल सभी को जीने का अधिकार है। अगर पत्नी है तो वो बेचारी, उसको जीने का अधिकार नहीं है। अगर वो पत्नी है तो तुम पति बन के आए थे तो उसका साथ दो। तो बात को समझो, एक, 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 एक संविधान का हवाला दिया गया तो जज साहब ने सीधा कहा नो, कभी भी आर्टिकल 14 और आर्टिकल 21 का वायलेशन नहीं है। उत्तराखंड जुडिशियल सर्विस में आपका स्वागत है। देखिए क्या कह रहा है। <laughs> ओके ओके, आपके भैया को डांट पड़ी थी, कोई बात नहीं। नोट देखिएगा, नोट क्या लगता है, नोट देखिए क्या कह रहा है। In India a decree of restitution of conjugal rights can be executed by attachment of the property of respondent. I hope CrPC में अटैचमेंट आपने पढ़ा ही है। तो कहने का मतलब अगर कोर्ट का डिक्री पारित हुआ है कि आप लोग अपने आपस में रहिए, कॉन्जुगल राइट्स को मेंटेन करिए, फिर भी आप क्या कर रहे हैं, आप इस चीज से भाग रहे हैं, तो बिल्कुल आपको दंड मिलेगा, आपकी प्रॉपर्टी जो है उसको अटैच किया जाएगा। यही क्वेश्चन किसी ने पहले पूछा था, लेकिन पेशेंस रखिए, सब बताऊंगा। तो सेक्शन 9 को, सेक्शन 9 का एग्जीक्यूशन कराने के लिए दोस्तों, सेक्शन 9 का एग्जीक्यूशन कराने के लिए क्या प्रॉपर्टी अटैच की जा सकती है? Yes, property can be attached. आगे की बात, एक्सप्लेनेशन टीपी एक्ट की प्लान कर रहा हूं, प्लीज अभी आप लोग हिंदू लॉ के कंसेप्ट को क्लियर कर लीजिए, फिर देखते हैं। एक्सप्लेनेशन की बात देखिए, the burden of proving reasonable excuse shall be on the person who has withdrawn from the society. अब देखो ये क्या कह रहा है कि ये कह रहा है पति अगर छोड़ के गया है, पति छोड़ा है, पति छोड़ के भाग गया, तो बताओ बर्डन ऑफ प्रूफ किसके पास रहेगा? इस पति के ऊपर ही बर्डन ऑफ प्रूफ रहेगा कि तू प्रूफ करेगा तूने पत्नी को क्यों छोड़ा। पत्नी बेचारी कुछ नहीं कहेगी, तू ही बताएगा, तेरी ही गलती है, तेरे ऊपर बर्डन ऑफ प्रूफ रहेगा। वाई, क्यों पत्नी को छोड़ा, क्यों पत्नी को परेशान कर रहा है। तो ये अपनी बातें, अपने प्रूफ को इसको देना पड़ेगा, पत्नी को कोई प्रूफ नहीं देने की जरूरत है। ओके, अब आते हैं अगले पॉइंट पर। हाँ, अब देखिए सेक्शन 10 की बात करते हैं students, one of the important section in judiciary. अब देखो मैं आपको सेक्शन 10 को पढ़ाने से पहले आपको एक चीज बता देता हूं दोस्तों। आपको मैं सेक्शन 10 पे के साथ अभी देखो एक चार्ट लेके आऊंगा दोस्तों, कितना प्यारा प्यारा चार्ट आपके लिए बनाया है मेहनत करके। ये देखो, ये देखो, ये देख रहे हो। अब ये सारा चार्ट याद करना है आपको मेरे साथ, टेंशन मत लेना, थोड़ी देर की क्लास है, फिर सब कुछ क्लियर हो जाएगा। अब देखो जुडिशियल सेपरेशन की बात करता है सेक्शन 10। सेक्शन 10 को हिंदी में कहते हैं न्यायिक पृथक्करण। तो ये कह रहा है either party to a marriage, प्रश्न यहीं से बनता है, either party to a marriage मतलब विवाह का कोई भी पक्षकार, मतलब चाहे पति हो चाहे पत्नी हो, दोनों के लिए इक्वली लागू होता है। May present a petition praying for a decree for rest, for judicial separation on any of the grounds specified in 13(1 और 13(2। देखो ये क्या कह रहा है, ध्यान से सुनिएगा। ये दो बातें बोल रहा है दोस्तों, ये दो बातें कैसे बोल रहा है? हाँ, ये 13 के 1 की बात कर रहा है एक, और एक 13 के 2 की बात कर रहा है कि मतलब इन दो ग्राउंड्स के बेस पर आप जुडिशियल सेपरेशन की डिमांड कर सकते हैं। आई मेरी बात समझ में? तो सेक्शन 10 को जब भी हम पढ़ेंगे तो उसके साथ सेक्शन 13 को पूरा लर्न करेंगे। यस और नो? यस। जब आप कभी जुडिशियल सेपरेशन की डिमांड करते हैं तो जुडिशियल सेपरेशन की डिमांड को करते टाइम दो ग्राउंड्स आपके पास रहते हैं। एक तो पहला 13(1 का ग्राउंड और दूसरा 13(2 का ग्राउंड। इन दो आधार पर आप क्या कर सकते हैं, जुडिशियल सेपरेशन, न्यायिक पृथक्करण की डिमांड कर सकते हैं। 13(1 का जो क्लॉज है दोस्तों, वो हस्बैंड और वाइफ, पति और पत्नी दोनों को इक्वली अवेलेबल होता है, दोनों को प्राप्त है। लेकिन जो आपका 13 का 2 है, ये सिर्फ और सिर्फ, सिर्फ तो मत लिखो, केवल, केवल पत्नी को ये प्राप्त है।
अच्छा ये क्यों प्राप्त है? <clears throat> देखो फिर से, तेरह का एक जो है वो वापस लर्न कर लेना, ये बात एग्जाम में पूछी जाती है। सेक्शन तेरह का जो एक है ये क्या कह रहा है पहले सुनो। ये कह रहा है अगर आपको न्यायिक पृथक्करण चाहिए ना तो either party to a marriage may present a petition, वो एक पिटीशन उसको प्रेजेंट करना पड़ेगा। Praying for a decree of judicial separation, वो प्रे कर सकता है कि जज साहब हमें जुडिशियली सेपरेट करिए। On the on any of the ground specified in तेरह एक, तेरह एक के ग्राउंड पर, यहीं तक पढ़िएगा, पति पत्नी दोनों अप्लाई कर सकते हैं, इसलिए मैंने लिखा ground available to both husband and wife. अब देखिए इसके बाद and in the case of a wife also on any of the ground specified तेरह दो thereof as ground on which a petition for divorce might have been presented. तो कुल मिला के दोस्तों ये कह रहा है सेक्शन टेन के अंदर अगर आप जुडिशियल सेपरेशन की डिमांड करते हैं, मेंस आंसर राइटिंग बता रहा हूं, ध्यान से देखिएगा इसको। अगर सेक्शन टेन के अंदर जुडिशियल सेपरेशन की आप डिमांड करते हैं तो उसके दो ग्राउंड्स हैं, उनके अगर ग्राउंड्स की बात करें तो दो ग्राउंड्स हैं, एक तो आपका होगा तेरह का क्लॉज एक, एक दूसरा होगा तेरह का क्लॉज टू। ये हस्बैंड और वाइफ दोनों को अवेलेबल है, हस्बैंड वाइफ दोनों इस आधार पर, इन ग्राउंड्स पर डिवोर्स भी ले सकते हैं। ये ग्राउंड्स कॉमन है, हाँ, ये तलाक लेने के भी ग्राउंड्स है, ये डिवो-, ये जो ग्राउंड्स है ये जुडिशियल सेपरेशन के। तो आप लोग एक बात और याद रखिएगा कि जो डिवोर्स के ग्राउंड है दोस्तों सेम इक्विवेलेंट है किसके अंदर, जुडिशियल सेपरेशन के ग्राउंड्स। तो दोनों के ग्राउंड्स कॉमन है, कैसे है, कॉमन। लेकिन ये जो ग्राउंड है तेरह का एक जो है दोस्तों वो हस्बैंड वाइफ दोनों को प्राप्त है, लेकिन जो तेरह का दो ग्राउंड है उसके आधार पर सिर्फ पत्नी यूज कर सकती है। जरा देखते हैं ये है क्या, फिर और अच्छे से हम इसको समझ पाएंगे। तो सेक्शन टेन को मैं कनेक्ट कर रहा हूं आगे। तो सेक्शन टेन को एक बार हम अच्छे से समझ लेते हैं, ध्यान से देखिएगा। सेक्शन टेन के दो क्लॉज हैं, टेन का क्लॉज वन और टेन का क्लॉज टू। टेन का क्लॉज वन हस्बैंड और वाइफ दोनों के लिए अवेलेबल है। टेन का क्लॉज वन कहता है कि हस्बैंड, पति या पत्नी पिटीशन फाइल कर सकते हैं, can file a petition under section ten subsection one के अंदर for passing a decree for restitute for judicial separation. वापस सुनिएगा, सेक्शन टेन के दो पार्ट हैं, एक दस एक है, एक दस दो है। दस एक ये कहता है कि पति और पत्नी पिटीशन फाइल कर सकते हैं धारा दस के क्लॉज एक में। और हां, किस लिए पिटीशन फाइल करेंगे? जुडिशियल सेपरेशन की डिक्री को पास करवाने के लिए। तो एग्जाम में पूछा जाएगा ये क्वेश्चन कि अगर आप, अ, जुडिशियल सेपरेशन की डिक्री पारित करवाना चाहते हैं तो आप अपना पिटीशन कहां फाइल करेंगे? तो सेक्शन 10 के क्लॉज 1 में पिटीशन फाइल करेंगे। पिटीशन फाइल करने की बात कर रहा हूं। फिर उसके बाद सेक्शन 10 का क्लॉज 2 आता है, डिक्री फॉर रेस्टिट्यूशन, माफ कीजिएगा, डिक्री ऑफ जुडिशियल सेपरेशन, जो न्यायिक पृथक्करण है, हिंदी में भी याद रखिएगा, जो न्यायिक पृथक्करण की डिक्री है उसे या तो अगर आपने डिमांड की भाई हमको जुडिशियल सेपरेशन दीजिए, हमें न्यायिक पृथक्करण दीजिए, तो कोर्ट क्या करेगा, या तो वो डिक्री पास कर देगा, चलो बधाई हो, या वो डिक्री को क्या कर देगा दोस्तों, रिजेक्ट कर देगा कि नहीं आपको जुडिशियल सेपरेशन नहीं मिलेगा। तो धारा सेक्शन 10 के क्लॉज 1 में पिटीशन फाइल की जाती है, प्रेइंग की जाती है, भाई साहब हमें हमारी पत्नी से छुटकारा दिलाइए। 10 के 2 में कहा जाता है कोर्ट के द्वारा, हाँ या तो आपको छुटकारा दिला देंगे या आपको छुटकारा नहीं दिलाएंगे। तो कुल मिला के ये धारा 10 कहता है दोस्तों। तो आई होप सेक्शन 10 सभी को क्लियर हो गया है। लेकिन जो ये पिटीशन फाइल की जाती है दोस्तों, इसके ग्राउंड्स क्या-क्या हैं? जो आप पिटीशन फाइल करोगे जुडिशियल सेपरेशन के लिए, वो ग्राउंड क्या होंगे? ऐसे जाके मुंह उठा के कह दोगे हमें तो हमारी पत्नी पसंद नहीं है, सुंदर कम लगती है, ऐसा तो कह नहीं सकते हो। आपको कहना पड़ेगा, कुछ ग्राउंड है वो बताने पड़ेंगे। तो क्या-क्या ग्राउंड है दोस्तों, जरा देखते हैं। एक तो 13 के एक ग्राउंड है जिसपे पति पत्नी से जुडिशियल सेपरेशन की डिमांड कर सकती है और इन्हीं ग्राउंड पर पत्नी पति से कह सकती है हमको नहीं चाहिए। फिर दूसरा 13 के 2 में सिर्फ पत्नी कह सकती है हमें जुडिशियल सेपरेशन चाहिए। अब देखिए आगे की बात, grounds available to both husband and wife, कौन कौन से ऐसे आधार हैं जो पति पत्नी दोनों को मिले हुए हैं। अच्छा ये बात याद रखिएगा, सेक्शन 10 पढ़ाते टाइम मैं हमेशा डिवोर्स को साथ में पढ़ाता हूं, गेटिंग माय पॉइंट। तो जो डिवोर्स सेक्शन 13 है उसमें भी आपको यही पॉइंट मिलेंगे, तो आपको सेक्शन 10 और सेक्शन 13 एक साथ कंबाइन करवा रहा हूं। अरे अपील के लिए रुको तो सही आयशा, सब आएगा, कल भी क्लास है। ओके, अब देखिए अगर मान लीजिए 13 के 1, 13 के 2 में ग्राउंड्स की बात करें तो सबसे पहले 13 के 1 की ग्राउंड्स की बात करते हैं कि पति पत्नी कब डिवोर्स की डिमांड कर सकते हैं या किस बेस पर जुडिशियल सेपरेशन की डिमांड कर सकते हैं। मान लीजिए पति या पत्नी एडल्ट्री में रह रही हो, व्यभिचारिता में रह रही हो, मतलब पति, पति का कोई दूसरा संबंध हो, इसने कोई कंक्यूबाइन रखैल रखी हो, या इसका आउट ऑफ मैरिटल रिलेशन हो, या पत्नी किसी और के साथ बिजी हो, तो एडल्ट्री है, तो उस ग्राउंड को देते हुए आप डिवोर्स ले सकते हैं। क्रुएल्टी, पति आ रहा है पत्नी को मारे जा रहा है। डेजर्शन कर दिया, पति छोड़ के भाग गया, तो डेजर्शन के केस में भी क्या हो जाएगा, अभी त्याग कर दिया तो भी वो डिवोर्स ले सकता है। एपोस्टेसी या कन्वर्जन कह सकते हैं इसको, धर्म परिवर्तन या समपरिवर्तन कहते हैं, ये भी एक ग्राउंड है आपका। अनसाउंड माइंड या मेंटल डिसऑर्डर हो जाए, मतलब जो पति या पत्नी में से कोई भी पागल हो जाए तो वो भी क्या कर सकता है, डिवोर्स ले सकता है। फिर छठा पॉइंट लेप्रसी है दोस्तों, जिसको कोढ़ या कुष्ठ कहते हैं, इसको अब हटा दिया गया है। ध्यान से देखिएगा, लेप्रसी को जो हमारा अमेंडमेंट हुआ था 2019 में, अमेंडमेंट जो हुआ था 2019 में, इसके द्वारा इसको हटा दिया गया है, ठीक है, याद रखिएगा। अब देखिए लेप्रसी को हटा दिया गया है। अब लेप्रसी क्यों ऐसा किया, क्यों 2019 वाले एक्ट के पहले लेप्रसी था, अब हटा दिया गया? तो मैं आप सभी को बताना चाहता हूं कि लेप्रसी को इसलिए हटाया गया है कि लेप्रसी जो पहले था इनक्योरेबल डिजीज था, लेकिन आज क्या हुआ है, अब प्रॉपर तरीके से हमारा सब कुछ ओके हो गया है और बहुत सारी अब इलाज हो गए हैं। Now it is a curable disease, leprosy is a curable disease, that's why leprosy को अब आप इसके आधार पर आप तलाक नहीं ले सकते, जुडिशियल सेपरेशन की डिमांड नहीं कर सकते। पहले था ये। वेनरल डिजीजेस, कोई ऐसी डिजीज है जो कि हस्बैंड से वाइफ में जा सकती है, वाइफ से हस्बैंड में, लाइक एड्स हो गया, एचआईवी से रिलेटेड चीजें हो गई या अदर हो गए कोई भी। रिनाउंस द वर्ल्ड, अगर पति संत बन गया या पति ने संसार त्याग करके हिमालय पर्वत पे चला गया तो बताओ पत्नी क्या करेगी बेचारी, तलाक ही मांगेगी, या पत्नी बन गई ऐसा कुछ। तो मिसिंग फॉर सेवन इयर्स, अगर पति या पत्नी दोनों आपस में एक दूसरे से सात वर्ष से लापता हैं तो इन आधार पर, इन नौ ग्राउंड्स पर दोस्तों वो क्या कर सकता है, वो ग्राउंड्स अवेलेबल हैं, पति पत्नी दोनों एक दूसरे से जुडिशियल सेपरेशन की डिमांड कर सकते हैं। और यही जुडिशियल सेपरेशन के जो ग्राउंड्स हैं, यही सेम ग्राउंड्स डिवोर्स के भी ग्राउंड होते हैं। बधाई हो, आपको दो चीजें एक साथ याद हो गई। तो यही ग्राउंड्स किसके हैं, सेक्शन टेन के भी है, यही ग्राउंड्स सेक्शन तेरह में डिवोर्स के भी है। आइए जरा यहां देखते हैं। Grounds available to only wife, सिर्फ पत्नी को अवेलेबल है, पति को नहीं। बिगेमी कौन करेगा, बिगेमी तो पति ही करेगा। हाँ, रेन्यूसिएशन आर आल्सो ग्राउंड, करा दिया ना रेन्यूसिएशन। ये देखो रिनाउंस द वर्ल्ड, पढ़ा ही नहीं आपने। सुनिएगा अब, अगर पति दूसरी शादी कर ले तो पत्नी का, पत्नी कहेगी नहीं तलाक लूंगा। अब ये पति को अगर अवेलेबल हो कि मैं दो शादियां भी करूंगा, मैं तलाक भी लूंगा, <laughs> ऐसे अवेलेबल नहीं होगा। हाँ, तुम लड़के हो, तुम दो शादी कर रहे हो, पत्नी को यह ग्राउंड मिलेगा। पति रेप का, का पीड़ित हो, पत, पति ने रेप किया हो, तो पत्नी कह सकती है इस रेपिस्ट के साथ मैं नहीं रहूंगी सर, इसको भगाओ। सोडोमी, बेस्टैलिटी, ये सब चीजें होती हैं और पढ़िएगा इनको, मतलब वो सोडोमी का आरोपी हो, बेस्टैलिटी हो, मतलब गलत चीजें कर रहा हो, वो पति जो हो गलत तरीके से आ, सेक्सुअल रिलेशंस अलग अलग जगह पर बना रहा हूं, ठीक है, पढ़िएगा थोड़ा, आप भी रिसर्च करिए, सब मैं ही बता दूंगा तो क्या होगा। No cohabitation after decree of section 125, 125 CrPC। हाँ, नो कोहेबिटेशन मतलब इनके बीच में आपस में कोई कोहेबिटेशन नहीं हुआ हो, तब भी पत्नी कह सकती है मुझे इस ग्राउंड पर तलाक चाहिए, मेंटेनेंस की डिक्री पारित होने के बाद। प्यूबर्टी, एक प्यूबर्टी की एज पर मान लीजिए आपका मैरिज जो था वो लड़की छोटी थी, सत्रह साल की लड़की थी, उसकी शादी हुई थी, चौदह पंद्रह साल की लड़की की शादी हुई थी या सोलह साल की। अब उसने प्यूबर्टी वयस्कता की एज प्राप्त करी, तब उसको लगा, हाँ वही जानवरों के साथ जो कुछ भी होता है बेस्टियलिटी वगैरह आ जाता है, आप लोग इतना समझदार हैं, मैन और एनिमल के बीच में जो संबंध होता है, ठीक है, आप लोग समझदार हैं। अब चलिए, प्यूबर्टी मतलब क्या होता है, महिला जब बड़ी हुई तब उसको समझ में आया, अरे ये तो मैंने इस गधे से शादी कर ली। पॉइंट टू बी नोटेड, कई बार ऐसा होता है बाल विवाह हो जाता है, बाद में उसको पता चलता है कि मुझे इसके साथ नहीं रहना, तो on achieving, on attaining the age of puberty a wife can file a divorce, file a petition for divorce, a petition for judicial separation. I hope you got my point. तो ये चार्ट दोस्तों आप पढ़ लो, बेयर एक्ट के तीन पन्ने आपको पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, तीन पन्ने मैंने आपको एक मिनट में करा दिए। अब आगे की बात, तो ये था सेक्शन टेन का ग्राउंड। अब देखो एक और बात, इसी सेक्शन तेरह के अंदर दोस्तों, इसी सेक्शन तेरह को मैं कंटिन्यूटी में लेकर जा रहा हूं। कहां गया तेरह रे? हाँ, ये तेरह का एक, ये तेरह का दो, इसी को ही मैं कंटिन्यूटी में लेके जा रहा हूं। अब इसी के अंदर वन ए भी है, तेरह के अंदर ही आगे वन ए भी है। वो क्या कह रहा है? Dissolution ऑफ मैरिज। क्या शादी जो होता है, डिसोल्यूशन मतलब विघटन, विच्छेद होगा ना यार, विघटन तो कंपनी पार्टनरशिप का होता है। <laughs> विच्छेद लिखिए, विवाह विच्छेद, पता नहीं मैं विघटन क्यों बोल रहा हूं, विघटन तो किसका होता है? पार्टनरशिप फर्म का, कंपनी का। चलिए, तो जो विवाह का विच्छेद है ये दो ग्राउंड पर भी हो सकता है। अगर पति पत्नी आपस में, पति जो है वो कोहेबिट ही नहीं कर रही हो, मतलब पति हस्बैंड वाइफ के साथ सेक्सुअल रिलेशन ही नहीं बना रहा हो, सेक्सुअल रिलेशन ही नहीं बना रहा हो, ठीक है, तब उस ग्राउंड पर, और कितने टाइम तक उसने सेक्सुअल रिलेशन नहीं बनाया है, एक साल या उससे ज्यादा समय के लिए, फॉर वन और मोर ईयर, उस ग्राउंड पर भी आपकी शादी का विच्छेद हो सकता है। या वाइफ ने मना कर दिया हो हस्बैंड को, हस्बैंड सोचेगा शादी है किस कर करके लाया मैं। चलिए, तो कुल मिला के यार ये सब फालतू बातें हैं। अब बताओ ये सब अगर तुमको शादी, तुम समझो बात को, पत, पति का ये इच्छा, अब ये सब नहीं है कि ये सब गंदी बातें हैं। देखो पति की भी इच्छा होती है कि मेरा बेटा हो, उस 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 इच्छाओं को, अब पति की इच्छा थोड़ी ना होती है, सासू माँ की इच्छा होती है कि हमारा पोता आएगा। अब तुम पोता की सत्यानाश कर रहे हो, तो ये यहां पर क्या हो सकता है, डिसोल्यूशन ऑफ मैरिज का ग्राउंड बन सकता है। No restitution of conjugal rights for 1 year और मोर। हाँ, आपके बीच, बीच में जो कॉन्जुगल राइट्स थे वो रेस्टिट्यूट ही नहीं कर पाए एक साल या एक साल से ज्यादा समय के लिए, तो भी आप डिसोल्यूशन ऑफ मैरिज कर सकते हैं। आगे की बात, अब 13 की बी का पॉइंट बार-बार एग्जाम में आता है, ध्यान से देखिएगा। उत्तराखंड जुडिशियल सर्विस 2018 और एचजेएस के 2015 का प्रश्न था। Under section 13B husband and wife are allowed to divorce by mutual consent. तो कुल मिला के बार बार ये क्वेश्चन आता है, 10 बार ये क्वेश्चन आया है कि म्यूचुअल कंसेंट से डिवोर्स लिया जा सकता है, वो किस धारा में लिया जाता है। तो आपको बता दूंगा, म्यूचुअल कंसेंट से जो डिवोर्स लिया जाता है वह 13 के बी में लिया जाता है। Getting my point? आगे की बात और सुनिएगा, एचजीएस 2017 में ये पॉइंट आया था कि the provisions of divorce by mutual consent, वापस बोल रहा हूं, the provision of divorce by mutual consent, मतलब पति पत्नी में गुत्थम गुत्थी हो गई कि हम तुमको तलाक दे देते हैं, तुम हमको तलाक दे देते हैं, मतलब क्या, वही वाला मलाइका अरोड़ा वाला मामला है कि आपस में ब-, घर के बाहर आवाज नहीं जाएगी, एक दूसरे को मारा पीटी नहीं करेंगे, तुम भी अलग हो जाओ, हम अलग हो जाते हैं, तुम जाओ जी लो अपनी जिंदगी, अ, कौन थी एंड्रिया ना पता नहीं क्या, और तुम भी वो अर्जुन वाग संगे बिजी रहो। तो ये जो बात होती है यही कहते हैं डिवोर्स बाय म्यूचुअल कंसेंट। आपस में अगर पति पत्नी ने समझौता करके अलग हो गए हैं तो ऐसे डिवोर्स को डिवोर्स बाय म्यूचुअल कंसेंट कहा जाता है। आगे की बात, इसमें पति और पत्नी को पारस्परिक सहमति से विवाह विच्छेद करने की अनुमति दी गई है दोस्तों। इसके अलावा एक पॉइंट और भी आप देखिएगा, और एक पॉइंट बता रहा हूं कि ये जो डिवोर्स बाय म्यूचुअल कंसेंट है इसे किस अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा जोड़ा गया था, ये प्रश्न आया था आपके एचएस में। तो इसको ऐड किया गया था मैरिज लॉ अमेंडमेंट एक्ट 1976। जो मैरिज लॉ अमेंडमेंट एक्ट 1976 था उसके द्वारा इसको जोड़ा गया था दोस्तों। आगे की बात, इसी को ही कंसेंट थ्योरी के नाम से बिहार में प्रश्न आया था। म्यूचुअल कंसेंट को ही क्या बोलते हैं दोस्तों, इसी को ही बोलते हैं कंसेंट थ्योरी। कहने का मतलब जो कंसेंट थ्योरी थी उस कंसेंट थ्योरी का कॉन्सेप्ट किससे संबंधित है, 13 के बी से ही कंसेंट थ्योरी का कॉन्सेप्ट संबंधित है। Consent theory of divorce was introduced in the Hindu Marriage Act 1955 in the year 1976। ये भी प्री में पूछा गया था कि ये कब, अब देखो ना यार अमेंडमेंट एक्ट 1976 है, अगर वर्ष पूछ ले किस ईयर में तो ये 1976 ही तो होगा। तो एक ये याद कर लो चाहे ये याद कर लो, कॉमन सेंस के द्वारा दोनों सॉल्व हो जाते हैं।
यूपी के एचजीएस का प्रश्न था, the petition for divorce by mutual consent may be presented according to Hindu Marriage Act 1955 if the spouse have been living separately for a period of 1 year or more. तो यही ये बात कह रहा है दोस्तों कि जो पिटीशन बाय म्यूचुअल कंसेंट है उसको प्रेजेंट किया जा सकता है किसके अनुसार, Hindu Marriage Act 1955 के अनुसार। अगर जो पति पत्नी है, स्पाउस का मतलब पति पत्नी जो कि रह रहे हैं एक साल से ज्यादा टाइम के लिए अलग, अगर वो आपसी सहमति से एक साल हो गए हैं, एक साल से वो अलग रह रहा है, पत्नी अलग रह रहा है, तो बिल्कुल वो अपना ग्राउंड देकर डि-, डिवोर्स ले सकते हैं म्यूचुअल कंसेंट के माध्यम से। क्योंकि कोर्ट भी यही कहता है एक साल रुक जाओ, ये आके कहेंगे एक साल तो हम रुक चुके हैं जी, तो इस ग्राउंड पर भी डिवोर्स को लिया जा सकता है। अब देखिए मेरी बात को, हम्म, देखिए अब देखो राजवर्धन जी पूछ रहे हैं, if husband and wife both are ready to dissolution of marriage, पति पत्नी दोनों तलाक चाहते हैं बाय कॉम्पिटेंट कोर्ट से, and after the evidence wife refuse to mutual consent of the divorce, so what effect on the dissolution of marriage. पति पत्नी दोनों रेडी हैं डिसोल्यूशन ऑफ मैरिज के लिए, तो ठीक है, जब पति पत्नी रेडी हैं तो क्या हुआ, तब तो कोर्ट अपने आप आपको दे देगा, जाओ मजे से रहो, अलग अलग रहो। लेकिन कोर्ट उसमें एक साल का समय लेती है, एक साल का समय वो रोकती है, फिर उसके बाद आगे बढ़ती है। लेकिन अगर कोर्ट मना कर दे कि नहीं आपको अलग नहीं रहने देंगे, तब तब कोर्ट की अपनी डिस्क्रिशनरी पावर है, उसमें आप क्या कर सकते हैं। लेकिन इन जनरल ऐसा नहीं होता है, जब पति पत्नी नहीं रह सकते हैं तो पति पत्नी को अलग ही करना कोर्ट सही समझता है। तो ऐसा कोई मामला अभी तक नहीं आया है कि जज अड़ जाए कि हम तुमको अलग होने ही नहीं देंगे। हाँ, जज आपकी शादी को साल भर बचा सकता है, ठीक है। I hope ये आपका, या तो क्वेश्चन को थोड़ा फ्रेम करके बताइएगा क्या मैटर है, मेरे को यही लगा, मैंने अपना रिप्लाई दिया। अब देखिए, in a proceeding for dissolution of marriage by mutual consent the parties have to move to the court once again after 6 month but before 18 months from the date of presenting the petition. इन सब चीजों को आप देखिएगा, 6 से 18 महीने का जो टाइम है, इसके बीच में जो आएगा गैप 1 ईयर का आता है, तो यहां पर पिटीशन को प्रेजेंट करने का टाइम ये बता रहा है। अब सेक्शन 13 के बाद आप 14 में आएंगे। 14 क्या कहता है, imposes a ban for filing petition for divorce. Section 14 क्या कहता है, आप डिवोर्स के लिए, तलाक के लिए पिटीशन फाइल नहीं कर सकते हैं, ये आपके ऊपर बैन लगाता है। अकॉर्डिंग टू सेक्शन 16 की बात अब देखिए, सोलह ये कहता है the children of a void और वॉइडेबल मैरिज, जो वॉइड या फिर वॉइडेबल मैरिज के जो बच्चे होते हैं, मान लीजिए शादी सेक्शन इलेवन में आपकी शादी कैसी है, वॉइड मैरिज है, वॉइड का मतलब हो गया शून्य, या फिर सेक्शन ट्वेल्व के अकॉर्डिंग आपकी शादी क्या हो गई, वॉइडेबल हो गई है। तो दोस्तों मेरी बात को समझो, आपका जो बच्चा पैदा हो रहा है उसे माना जाएगा would be, would be the legitimate children, वो हमेशा बच्चा लेजिटिमेट बच्चा ही माना जाएगा। हिंदी में देख लो, धारा सोलह के अनुसार शून्य विवाह से उत्पन्न ब-, जो धर्मज है, अपत्य धर्मज, वह धर्मज होगा, अपत्य कभी भी, अ, इलेजिटिमेट नहीं होगा। एक और लैंग्वेज में सुन लीजिए, section sixteen does not confer a status of legitimacy to the children born without marriage. यही बात वापस ये कह रहा है, वापस यही बात यहां पर भी रिपीट हो रहा है। तो कुल मिला के एक लाइन में समझ लीजिए, सेक्शन इलेवन चाहे सेक्शन ट्वेल्व वॉइड या वॉइडेबल मैरिज हो, यहां से अगर कोई भी चिल्ड्रन पैदा होता है तो यह चिल्ड्रन हमेशा, अ, माना जाएगा, it will be deemed as legitimate children. बस इतनी सी बात कह रहा है। तो धारा ग्यारह, धारा सोलह के इफेक्ट से कोई भी बच्चा पैदा हो रहा है, कोई बात नहीं, उसे ये कानून कहता है कि उसे हम एक लेजिटिमेट चाइल्ड मानेंगे। आगे देखिए, अगला पॉइंट ये क्या कह रहा है इसी के अंदर, where a decree for judicial separation, एक मिनट रुकिएगा, कुछ पॉइंट इधर उधर हो गया है, ठीक है कोई बात नहीं। चलिए, तो ये था हमारा जो एंडिंग था दोस्तों अभी तक, ये थोड़ा आगे आ गया यहां तक। ये जो हमारा एंडिंग था दोस्तों, यह हमने अभी तक सेक्शन नंबर एक से लेते हुए हमने तेरह तक को डील किया है। आ, उसके अलावा थोड़ा बहुत हमने चौदह को भी देखा और सोलह को भी देखा, लेकिन इसमें अभी दो सेक्शंस बाकी हैं, सेक्शन नंबर इलेवन और section number twelve. Section eleven void marriage की बात करता है और सेक्शन ट्वेल्व वॉइडेबल मैरिज की बात करता है। चलो जरा चार्ट से इसको फटाफट पढ़ लेते हैं, ठीक है, फटाफट चार्ट से क्लियर करते हैं। देखिए चैप्टर नंबर फोर की शुरुआत करता हूं दोस्तों। चैप्टर नंबर फोर कहता है nullity of marriages and divorce, विवाह की अकृतता और विवाह विच्छेद। विवाह विच्छेद तो हमने पढ़ लिया। सेक्शन इलेवन कहता है वॉइड मैरिज के बारे में कि कोई भी मैरिज कब वॉइड माना जाएगा। आपके अंदर आ, मन में पूछेगा यार ये मैरिज वॉइड है कि वॉइडेबल है। जब बाद में पता चलता है कि पागल है, जब बाद में पता चलता है कि यार इसने तो जबरदस्ती शादी करी है, तो वॉइडेबल है। लेकिन आपको पता है बच्चा माइनर है, फिर भी आप शादी कर रहे हो, लड़की माइनर है फिर भी शादी कर रहे हो, तो यह इनिशियली ही पता चल गया आपको, देन इट इज वॉइड। तो क्या ये रहा है, अगर आपने सेक्शन पांच जो आपने पढ़ा था conditions of a valid marriage, section पांच आपने पढ़ा था, उसका क्लॉज एक, क्लॉज चार और क्लॉज पांच, क्या कह रहा हूं, सेक्शन पांच का क्लॉज एक क्या है बताइए, मोनोगैमी।
सेक्शन पांच का पांच का क्लॉज टू क्या कहता है? क्लॉज टू है, एक मिनट रुकिएगा, क्लॉज फोर और क्या है, क्लॉज फाइव, ठीक है। ये आप क्या कर रहे हो, आपने एक पढ़ा था शुरू में कि वो जनरेशन वाला, कि आप वहां शादी कर रहे हो जो जनरेशन वाला था कि पिताजी के पांच पीढ़ी और माताजी की तीन पीढ़ी, मतलब वहां पर अगर आप शादी कर रहे हो सपिंडा रिलेशन में, ठीक है, तो वो शादी वॉइड होगी। अगर आप प्रोहिबिटेड डिग्री ऑफ रिलेशनशिप में शादी कर रहे हो तो वो शादी वॉइड होगी। अब देखो इनको अगर मैं बोलूं तो ये तीन के एफ में है शायद, देख लीजिएगा, और तीन के जी में ये है, ठीक है। तो तीन एफ और तीन जी के वायलेशन में शादी कर रहे हो, आप द्विविवाह कर रहे हो, तो आपकी शादी हमेशा क्या होगी, वॉइड, जिसको शून्य विवाह कहा जाता है। अब देखिए शून्य विवाह के संबंध में एक केस आया था दोस्तों, Lala Singh versus state of UP 2006 supreme court. इसने क्या बोला, अगर किसी ने इंटरकास्ट मैरिज करी, आपसे पूछा जा सकता है अगर किसी ने इंटरकास्ट मैरिज करी है तो क्या ये वैलिड होगा? यस yes, अगर आपने मान लीजिए आप एस सी एस टी के हैं, आपने जनरल कास्ट में शादी कर ली, तो it is a inter caste marriage but that marriage is valid and legal under Hindu marriage act. ये बात कहां बोली गई है? Lala Singh versus state of UP के लैंडमार्क केस में सुप्रीम कोर्ट का ये जजमेंट था। और आगे देखिए, there is no bar to an intercaste marriage under this act. किसी ने बोला कि भाई इंटरकास्ट मैरिज किया गया है, इसको आप वॉइड डिक्लेयर कराइए, तो कोर्ट ने कहा नो, दिस इज वैलिड, ये कभी भी वॉइड नहीं होगा। इस अधिनियम के अंदर अंतरजातीय विवाह प्रतिबंधित नहीं है। गेटिंग माय पॉइंट? हाँ, अगर आपका धर्म अलग हो जाता है तो आप इस एक्ट के अंदर शादी नहीं कर सकते हैं। एक हिंदू एक मुस्लिम शादी करना चाह रहा है तो आपको स्पेशल मैरिज एक्ट का सहारा लेना पड़ेगा, स्पेशल मैरिज एक्ट का सहारा लेना पड़ेगा। एक और केस है दोस्तों, गिरीश डंगवाल वर्सेस सुषमा डंगवाल दो हजार उन-, 2009 का। इसमें क्या कहा, कहा गया था, अगर पत्नी भुलक्कड़ है, मान लीजिए अगर पत्नी भुलक्कड़ है, भूल जाती है, तो आप वो ग्राउंड केवल भूलने के स्वभाव को पागलपन या जड़ता नहीं कहा जा सकता। अब कई बार ऐसा होता है कि आप, अ, हमारी माताएं जो हैं या बहनें जो हैं वो क्या करती हैं, मम्मियां खासकर पैसा रख के भूल जाती है, कहाँ रखा था ढूंढती रहती है। तो क्या आप कह सकते हो कि ये तो पागल है, इससे हम डिवोर्स लेंगे? ऐसा नहीं हो सकता। सिर्फ छोटे मोटे भूलने के स्वभाव को आप पागलपन में काउंट नहीं कर सकते। ये गिरीश डंगवाल वर्सेस सुषमा डंगवाल 2009 में कहा गया था। Marriage can not be declared as null and void. Section 11 के अंदर आप इसको नहीं ला सकते हैं, ओनली फॉरगेटनेस को, केवल भूलने के स्वभाव को। आगे की बात, गुल्लीपल्ली सौर्य राज वर्सेस बं-, बंदारू पवानी एट द रेट, मतलब इसका मतलब होता है उर्फ।
गुल्लूपल्ली पवानी 2009 सुप्रीम कोर्ट ने इसमें कहा था हिंदू विवाह अधिनियम 1955 के तहत एक हिंदू और गैर हिंदू के बीच विवाह शून्य है। हाँ जी, अगर आपसे पूछा जाए कि एक व्यक्ति हिंदू है और दूसरा व्यक्ति मुस्लिम है, अगर दोनों ने आपस में शादी कर ली, ये हिंदू है, तो क्या ये वैलिड होगा? नो, दिस इज वॉइड। तो इसको वैलिड कैसे कराया जाए? इसको वैलिड कराने के लिए इनको शादी करनी पड़ेगी स्पेशल मैरिज एक्ट के अंदर। ठीक है जी, आगे की बात अब बात करेंगे सेक्शन 11 के बाद सेक्शन 12 की। वॉइडेबल मैरिज क्या होता है दोस्तों, ध्यान से देखिएगा। शून्यकरणी विवाह, बहुत अच्छे चार्ट से मस्त वाला समझाने वाला हूँ। वॉइडेबल मैरिज को दो पार्ट्स में बांटा गया है। पहला पार्ट है 12 का एक और दूसरा है 12 का दो। 12 का एक और 12 का दो क्या कहता है? पहले 12 के एक की बात करते हैं। वॉइडेबल मैरिज को बोलते हैं शून्यकरणी विवाह। 12 का एक कहता है जो ये वॉइडेबल मैरिज होती है ना, ये नल जीरो होती है और वॉइडेबल होती है। It shall be null and voidable. किस ग्राउंड पर? निम्न दिए गए चार आधार पर। पहला ग्राउंड क्या है? अगर इंपोटेंसी आ जाती है, मान लीजिए पति पत्नी ने शादी करी बट जो पति था वह नपुंसक था, नपुंसक था, वह सेक्सुअल रिलेशन बना ही नहीं सकता था। थोड़ा अच्छे से नहीं लिखा, लिख देता हूँ। इंपोटेंसी का मतलब होता है नपुंसकता। अगर नपुंसकता है तो आप वॉइडेबल। अब नपुंसकता का पता शादी से पहले तो चलेगा नहीं। हाँ, अगर दूसरी बातें हैं तो यहाँ काउंट मत करिएगा, दिमाग मत लगाइएगा पहले से ही कि सर वो लिव इन रिलेशन में रह रहे हो तो ऐसा दिमाग नहीं लगाना है। एक्स्ट्रा दिमाग कभी भी लेजिस्लेचर मना करता है, no you have no right to extra ordinary दिमाग लगाना। दूसरा पॉइंट, इसका क्लॉज, इसका दूसरा ग्राउंड जो है वो कहता है फ्री कंसेंट, आ गया मेंटल डिसऑर्डर। मतलब जो एक फ्री कंसेंट था और या जो मेंटल डिसऑर्डर था उसका उल्लंघन करते हुए आपने शादी करी, मतलब जो आपने कंसेंट ली वह फ्री नहीं था, या जिससे आपने शादी करी वह मेंटल डिसऑर्डर था, तो वो वॉइडेबल होगा। या आपने जो ये कंसेंट ली है या फोर्स के माध्यम से ली है या यह फ्रॉड के माध्यम से कंसेंट ली है, या फ्रॉड के माध्यम से ली है या कपट के माध्यम से आपने लिया है। मतलब आपने क्या किया, आपको जिस लड़की से शादी करनी थी उसके भाई को किडनैप करा दिया और फिर कह रहे हो चल शादी कर, नहीं तुम्हारे भाई को गोली मरवा देंगे, तो वो शादी बाद में जाके वॉइडेबल जीरो हो जाती है। हाँ, आप बिगेमी कर रहे हैं दोस्तों, बिगेमी मतलब द्विविवाह कर रहे हैं, तो वह अभी क्या होगी, वॉइडेबल। अब बताओ बिगेमी कब पता चलेगा? शुरू में थोड़ी ना, पति पत्नी अकेले रह रहे थे, बाद में किसी लड़की से प्यार हो गया लड़के पत्नी पति को आपके, अब अब द्विविवाह में हो गया। तो जब कोई हस्बैंड दूसरा विवाह कर ले तो पहली जो पत्नी है वो शादी को शून्यकरणी करा सकती है। तो ये ग्राउंड्स हैं जिसके ग्राउंड पर आप डिवोर्स ले सकते हैं। ये एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है कि बिगेमी जो है, अगर बिगेमी जो ग्राउंड है ये वॉइडेबल, वॉइडेबिलिटी में आता है।
ये इसमें आता है। Section 12 sub section 2 clause A क्या कहता है? A petition for annulling a marriage shall not be entertained by the court. ध्यान से देखिए क्या कह रहा है, लास्ट 5 मिनट है, जल्दी देख लीजिएगा। A petition for annulling a marriage shall not be entertained by the court. अगर तुम लोग जाते हो कोर्ट में कि हमारी शादी को जीरो डिक्लेयर कर दिया जाए, ये तो शादी गलत है, तो आपको ये क्या कह रहा है पता है कि अगर आपने पिटीशन एक साल के बाद प्रेजेंट किया है या फिर आपने with the consent of both the parties, जो आपने शादी करी है भाई साहब, दोनों की कंसेंट से हुई है, दोनों ने कंसेंट लेके करी है, तो उस केस में petition for annulling a marriage shall not be entertained by the court. अब बताओ, आपको मान लीजिए फोर्सफुली आपकी शादी हुई है, तो आपके पास एक साल पर्याप्त समय है कि नहीं है कि आप बोल सकते हैं कि मेरे साथ गलत हुआ है। आप शादी में एंजॉय करते चले जा रहे हैं, एक साल से ज्यादा हो गया, तो ऐसा नहीं कि अब आप आ रहे हैं डिवोर्स वॉइडेबल ग्राउंड को लेकर कि मेरी शादी को तोड़ा जाए, नहीं, ऐसा आप नहीं कर सकते। तो अगर पिटीशन को एक साल के बाद प्रेजेंट किया जाता है और या तो जो शादी हुई है वो दोनों की कंसेंट से हुई है, तो आप कोर्ट आपका पिटीशन एंटरटेन नहीं करेगा। एक सेक्शन 12 की एक और बात सुनिएगा, a petition for annulling a marriage, एक विवाह को निल या जीरो करने के लिए shall entertain by the court. कब कब एक कोर्ट आपके पिटीशन को, अभी मैंने बताया कब एंटरटेन नहीं करेगा, अब बता रहा हूं कब वो एंटरटेन करेगा। तो पहली बात, petitioner was ignorant of fact. मान लीजिए जो पिटिशनर था उस बेचारे को तथ्यों का पता ही नहीं था, वो भोला आदमी था, तो उसको अलाउ कर सकती है, चलो तुम पिटीशन फाइल कर सकते हो। या दूसरा पॉइंट क्या कह रहा है, preceding, proceedings instituted within 1 year from the date of marriage और commencement of the Hindu marriage act 1955। हाँ, आपने एक साल के अंदर अपना पिटीशन फाइल कर दिया तो आपके मामले को कोर्ट एंटरटेन करेगा। तीसरा बात ये कह रहा है, no marital intercourse after divorce और डिस्कवरी ऑफ फैक्ट्स, मतलब तथ्यों का पता लगने के बाद वैवाहिक संभोग नहीं हुआ है। मतलब जैसे कि कोर्ट को यह पता चल जाए कि इनको पता चल गया कि ये शादी जो हुई है बहला फुसलाकर हुई है, गलत ग्राउंड्स पर हुई है, बिगेमी हुई है, और उसको पता लगने के बाद इनके बीच में सेक्सुअल रिलेशन मेंटेन नहीं है, तो वो आपको क्या करेगा, पिटीशन को एंटरटेन करेगा। लेकिन आपको ग्राउंड्स पता चल गए, सब कुछ जानते हुए आप सेक्सुअल रिलेशन भी मेंटेन कर रहे हो, तो आपको पिटीशन को कोर्ट कहेगा नहीं आपके, हम पिटीशन को एंटरटेन नहीं करेंगे। एक तो तुम यहाँ पे आई हो पिटीशन फाइल करने, ऊपर से तुम्हारे सेक्सुअल रिलेशन भी मेंटेन हो रहे हैं, तो कहां से आप पीड़ित पक्षकार हैं। आगे की बात, तो इन ग्राउंड्स पर दोस्तों आप क्या कर सकते हैं, डिवोर्स ले सकते हैं। एक केस है, मैं आपको केस को डिस्कस कर देता हूं पहले, जरा देखिएगा, जो कि स्लाइड से पीछे खिसक गया है दोस्तों, प्लीज वेट।
हाँ जी, आपका एक से लेकर तेरह तक के सेक्शंस हो गए हैं। दो, दो, एक दो केस लॉज हैं, उनको सुन लीजिएगा। Sarla Mudgal versus Union of India case था। In this case Supreme Court ने क्या हेल्ड किया था, that if a Hindu male having Hindu wife converts to Islam and marries again according to Muslim law, as the Hindu marriage is subsisting, the second marriage is invalid. ये ये कह रहा है कि भाई आपने किसी हीरो को देखा था, एक सुना होगा, एक एक्टर था, उसने या है या था I don't know, उसने क्या किया था, दो शादियां करने के लिए, हिंदू धर्म में तो अलाउड नहीं है, तो उस भाई ने क्या किया कि मुझे दो शादियां करनी है, अब कैसे करूं, दूसरी से प्यार हो गया था उसको, तो उस एक्टर ने क्या किया, अपने धर्म को बदल लिया, हिंदू से वो बन गया मुस्लिम। अब मुस्लिम में चार शादियां अलाउड है, तो इस कॉन्सेप्ट का फायदा उठाने के लिए उसने अपने धर्म को बदल के मुस्लिम में हो गया और उसने शादी कर ली, बधाई हो, कॉन्ग्रेचुलेशंस मिल गए, और वह जेल भी नहीं जा पाया, उसके ऊपर कोई इफेक्ट भी नहीं पड़ा, उसने लीगल मैरिज करी। लेकिन आज की डेट में कोर्ट ये अलाउ नहीं करता है। अगर कोर्ट को ये पता चल जाता है कि कोई व्यक्ति धर्म का परिवर्तन इसलिए कर रहा है कि उसे दूसरे दो शादियां करनी है, तीन करनी है, तो कोर्ट उसको इनवैलिड डिक्लेयर कर देता है, उस धर्म परिवर्तन को इनवैलिड डिक्लेयर कर देता है, उस मैरिज को वॉइड डिक्लेयर कर देता है। लेकिन पहले ऐसा नहीं था, ये तो बाद में सुप्रीम कोर्ट के लैंडमार्क जजमेंट्स आए। तो पहले उस एक्टर ने इसका बेनिफिट लिया, इस लेकुना का बेनिफिट लिया और उसने दो शादियां करी। I hope आप लोग सर्च करके कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा उस एक्टर और उस एक्ट्रेस का नाम क्या है जो उस एक्टर ने दो शादियां करी थी, राइट। चलिए, तो अगर आप हिंदू मेल हिंदू वाइफ हैं, अगर हिंदू मेल हैं और आप अगर एक शादी कर रहे हैं, एक शादी आपकी एक वाइफ पहले से ही है, और आप क्या करते हैं, हिंदू जो आप हैं आप मुस्लिम में कन्वर्ट हो जाते हैं दोस्तों, और मुस्लिम में कन्वर्ट करके अगर आप दूसरी शादी करते हैं, सेकेंड मैरिज, तो क्या आपका जो ये सेकेंड मैरिज है क्या ये वैलिड होगा? तो आंसर आएगा नॉट वैलिड। क्यों नॉट वैलिड आएगा? क्योंकि आपकी पहली मैरिज ऑलरेडी सबसिस्टिंग है, ऑलरेडी क्या है, ऑलरेडी सबसिस्टिंग है। Getting my point? First marriage is already subsisted. अरे समझ में आया कि नहीं यार, बड़ा आराम से बता रहा हूं। तो इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि यदि एक हिंदू पुरुष की हिंदू पत्नी है और वह इस्लाम में धर्मांतरित होता है और मुस्लिम कानून के अनुसार फिर से शादी करता है, क्योंकि हिंदू विवाह में और, और चूंकि हिंदू विवाह अस्तित्व में है तो दूसरा विवाह अमान्य हो जाएगा, इनवैलिड हो जाएगा। आगे की बात, there can not be automatic dissolution of marriage on apostasy. ऐसा कभी नहीं हो सकता है कि अगर कोई व्यक्ति अपने धर्म, हिंदू धर्म से मुस्लिम या क्रिश्चियनिटी में चला जाए और उसकी शादी ऑटोमेटिक डिसॉल्व हो जाए, ऐसा कॉन्सेप्ट कभी भी नहीं है। डिसोल्यूशन तो आपका मैरिज कोर्ट से ही होगा डिवोर्स के माध्यम से। तो दोस्तों ये था मेरी तरफ से ये इंपॉर्टेंट जो केसेस थे, एक से लेकर अप्रॉक्स सोलह तक मैंने आपको पढ़ा है। उसके अलावा आपको आज सत्रह और अट्ठारह मैंने बताया था, ध्यान से देखिएगा, सेक्शन सत्रह आज आपका होमवर्क है दोस्तों। सेक्शन सत्रह मैंने आपको बताया था, क्या बताया था कि अगर सेक्शन पांच के क्लॉज एक में मोनोगेमी एक विवाह कर सकते हैं, अगर आपने इसका उल्लंघन किया, आपने द्विविवाह किया, आपने द्विविवाह किया तो दोस्तों आपको सेक्शन सत्रह में पनिशमेंट मिलेगा, राइट। और उसके अलावा अगर आपने माइनर हैं आप और माइनर में आपने अगर शादी कर ली तो आपको सेक्शन अट्ठारह के अंदर दंड मिलेगा, जो कि कितना मिलेगा, मैक्सिमम टू इयर्स का। तो ये चीजें आपको आगे समझनी है। आज के लिए इतना ही दोस्तों। चलिए अब आपको मैं कुछ इंफॉर्मेशंस बता देता हूं जिसको भी आप अच्छे से सुन लीजिएगा। ये था मेरी तरफ से एक से लेकर अट्ठारह तक का प्रोविजंस। आई होप मैं आपकी उम्मीदों पर खरा उतरा हूं। तो प्लीज वेट दोस्तों, प्लीज वेट, कुछ इंफॉर्मेशंस भी आपकी हैं वो मैं बता देता हूं। <clears throat> देखिए ये आपकी कुछ इंफॉर्मेशन है जो आपको जानना बहुत जरूरी है, ध्यान से देखिएगा। Linking regular batch 2.0 for judiciary exams है जो आपके लिए आ रहे हैं, चार मई दो हज़ार तेईस से है और ये बारह महीने का कोर्स है। अच्छा, कल मैं आप सभी को Hindu Marriage Act का पार्ट थ्री कराऊंगा, जहां पर मैं आपको मेंटेनेंस के प्रोविजंस कराऊंगा, किसके, मेंटेनेंस से संबंधित और क्या-क्या सेक्शंस है। तो कल का सेशन छोटा रहेगा बट इंपॉर्टेंट रहने वाला है, तो आप इसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। Age closer to acing your exam preparations, twenty percent off है अगर आप लेते हैं इसको तो, जिसमें आप LINKING कोड यूज कर सकते हैं। Then Bihar judiciary simulator mock test भी है, एक लॉ का एक जी, एक जीके का होगा जो फोर नाइनटी नाइन में LINKING कोड यूज कर सकते हैं। एंड यूपी मेंस के लिए fifteen days rapid revision batch भी चल रहा है, जिसे भी आप ऑब्जर्व कर सकते हैं। हाँ, जीएस महापैक जो आपका है फॉर ऑल स्टेट Judiciary, जिसमें हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी ये सब है, इनको भी आप देख सकते हैं। These are the batches and ये आपके, इनको कॉन्ग्रेचुलेशंस आपको बोलना पड़ेगा, बहुत अच्छे लोग हैं जिन्होंने जज, जज बन, जज बन चुके हैं, बधाई हो, ऑर्डर ऑर्डर। अब आगे की बात, स्पेशल क्लास में आप सभी को इस interactive class, polls, raise hand, never miss class, lecture notes, any time anywhere facilities, plus में six twelve eighteen twenty four months, इसमें twenty four twelve six months है, जहां LINKING कोड यूज करके Subscription आप ले सकते हैं। आगे की बात, प्लस की बात करने के बाद प्लस में क्या बेनिफिट्स हैं, live classes, questions with sections please. क्या हुआ अंबिका बताइए ना, धर्मेंद्र और हेमा मालिनी, ओके ओके भूपेंद्र। तो प्लस में live class, weekly test, unlimited access, structured courses हैं। और अगर बात करें आइकॉनिक में, तो आइकॉनिक में आपको personal guidance, study plan, test analysis experts की गाइडलाइन प्रोवाइड की जाएगी। और कोई भी इनअप्रोप्रिएट कंटेंट है तो आप उसकी रिपोर्ट भी कर सकते हैं। कहां रिपोर्ट करेंगे? बग्स बाउंटी के माध्यम से। So this is the ending of my class. I hope आप सभी की उम्मीदों पर मैं Anoop Upadhyay खरा उतरा हूं और कुछ अच्छा मैं आपको दे पाया हूं। अगर आप मेरे चैनल से जुड़ना चाहते हैं, linking laws, linking laws Anoop sir के नाम से टेलीग्राम चैनल है जिसको आप ज्वाइन भी कर सकते हैं। सो स्टूडेंट्स, आज के लिए इतना ही। कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कैसा रहा आज का सेशन। पहला पार्ट और दूसरे पार्ट को जोड़ के पढ़िए, मेंस आंसर राइटिंग को ऑब्जर्व करिए, कुछ मेहनत देखो थोड़ी बहुत आप भी कर लीजिए तो एकदम मजा आ जाएगा, चार चांद लग जाएंगे दोस्तों। तो मेरे लिए इस यूट्यूब में इतना ही पढ़ाना, थोड़ा सा टाइम की कमी होती है सब चीजों को देखते हुए, जितना भी दे पाया हूं मैं अपना हंड्रेड परसेंट पूरी देने की कोशिश करी है। आने वाले टाइम में मैं आपको और अच्छा पढ़ाने की कोशिश करूंगा। सो, आज के लिए इतना ही। आई होप हम फिर कल मिलेंगे रात को आठ बजे। थैंक यू सो मच सभी को मेरी तरफ से एक बार जय हिंद एंड जय Bharat. Bye bye, take care, have a nice day, अपना ध्यान रखिएगा।